इंसान काम कैसे करता है। आप लीड तो तब करोगे ना जब आपको ये समझ में आएगा कि इंसान का दिमाग किस तरीके से चलता है। इसके बाद आपको ये समझ में आएगा कि भैया चलो आप एक लीडर बन गए, लेकिन लीडर बनने से क्या डिफरेंसेस आती हैं कंपनी में। और वहीं पे जब एक लीडर अपने अंदर की वो लीडरशिप क्वालिटीज को धीरे-धीरे खोने लगता है तो उसका आफ्टर इफेक्ट कैसे पड़ता है कंपनी पे। नंबर्स कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, नंबर्स और एम्प्लॉय के बीच का रिलेशन कैसा होता है, सर्कल ऑफ सेफ्टी क्या होता है। मुझे पता है सर्कल ऑफ सेफ्टी के बारे में आपने नहीं सुना होगा, इनफैक्ट मैंने भी नहीं सुना था, लेकिन ये एक तरह का चक्रव्यूह होता है, एक ऐसा सर्कल जो अगर आपकी कंपनी में भेद दिया जाए, अगर ये टूटा तो आपकी कंपनी के एम्प्लॉयज का ट्रस्ट जाने में बिल्कुल समय नहीं लगेगा। इसी सब के साथ साइमन जो है इतने इंटरेस्टिंग एनेक्डोट्स आप लोगों के बीच में लेकर के आएंगे कि ट्रस्ट मी आपको इतना तो समझ में आ जाएगा कि आपको अगर एक लीडर बनना है तो आपका एंगल कैसा होना चाहिए। इसके पहले न जाने कितनी किताबों में मैं ऑक्सीटोसिन, डोपामीन और एंडोर्फिन जैसे केमिकल्स के बारे में सीखा, लेकिन साइमन भाई साहब सिंपल भाषा में एक्चुअली में यही रीजन है कि साइमन की वीडियोस इतनी आसानी से वायरल क्यों हो जाते हैं, क्योंकि भले ही वो उम्र में हमारे पापा मम्मी की जनरेशन को बिलोंग करते हैं, अभी फिलहाल में वो 48 इयर्स के हैं, लेकिन उन्हें हमारी यूथ से बात करना आता है। देखो, बताना तो मैं आप लोगों को पूरी किताब चाहता हूँ, लेकिन ट्रेलर मेरे को इतना अलाउ नहीं करता, मेरे पास उतना समय नहीं है। तो प्लीज़, मतलब मैं ऐसे एक्साइटेड होकर के वेट कर रहा हूँ आप लोगों का, ठीक है? तो वो कहते हैं ना, कुर्सी की पेटियां बांध लीजिए, your captain speaking, वैसा वाला सीन है अभी। अगले एपिसोड में आपका इंतजार रहेगा। और हाँ, उसकी शुरुआत होने वाली है एक बैटल ग्राउंड से, एक रणभूमि से। क्या है वो एग्जाम्पल और क्या सीखने वाले हम उस एपिसोड में? वेल, पता चलेगा in this book summary of. जगह थी अफगानिस्तान। अगस्त की रात थी। अमेरिका की एक मिलिट्री बटालियन अपना एक काफी इंपॉर्टेंट टेररिस्ट ऑपरेशन को खत्म करके वहां से वापस लौट रहे हैं। कई सारे टेररिस्ट को मार गिराया है, जीत की खुशी है दिलों में, लेकिन ऑपरेशन अभी तक सक्सेसफुल नहीं हुआ है क्योंकि वो अभी तक प्रॉपरली सेफ ग्राउंड में नहीं पहुंचे। इतने में एक न्यूज आती है कि आगे के साइड जिस वैली से उनको निकलना है, मतलब that is the only रास्ता, वहां पर शायद अभी-अभी जिस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन पे उन्होंने हमला किया, जिनमें से कईयों को उन्होंने मारा, उनके लोगों ने उस रास्ते में कैप्चर करके रखा है और वो लोग इनकी पूरी की पूरी बटालियन को भून के रख देंगे। इतनी एमिनेशंस उनके पास है, इतनी प्रोविजंस उनके पास है।
मिलिट्री बटालियन को आगे बढ़ना है, ये ज़रूरी है, उनको सेफ ग्राउंड तक पहुंचना है, लेकिन पहुंचे कैसे हैं? इतने में हमारी कहानी के हीरो मिस्टर जॉनी ब्रावो भाई साहब की एंट्री होती है। ये हमारी कहानी के हीरो क्यों हैं ये हम ज़रूर बताएंगे, क्योंकि वही इस एपिसोड की कहानी है। लेकिन उसके पहले चूंकि ये पहला एपिसोड है तो मैं एक डिस्क्लेमर दे देता हूँ। भाई कृपया करके ईयरफोन्स पहन लीजिएगा, हेडफोन्स लगा लीजिएगा फॉर द बेस्ट एक्सपीरियंस। लेकिन अगर आपने स्पीकर में लगा के रखा है तो प्लीज़ वॉल्यूम को एकदम परफेक्टली एडजस्ट कर लीजिए, बिकॉज हर एक बात जो इस समरी में बोली जाएगी they are the highlights of this book. तो उसे बड़े ध्यान से सुने, बड़े केयरफुली सुने for having the best experience इस बुक समरी की। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं Simon Sinek की लिखी किताब Leaders Eat Last की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। हाँ जी, तो हमारी कहानी के हीरो पे वापस लौटते हैं। तो जॉनी ब्रावो भाई साहब कौन है? एक पायलट हैं फाइटर जेट के। छोटा सा काम था उनका कि भैया उनको एक एरियल सपोर्ट प्रोवाइड करनी थी जो ये मिलिट्री बटालियन नीचे जा रही थी उनको। प्रॉब्लम बस एक छोटी सी थी, इतनी सी प्रॉब्लम थी, वो ये कि भैया जो उस दिन क्लाइमेट था वो एक्सट्रीमली क्लाउडी था। देखिए क्लाउडी का मतलब हो रहा है बारिश होने वाली है, है ना, मिट्टी दी खुशबू। एक्सट्रीमली क्लाउडी एक ऐसा टाइम होता है जब अगर आप प्लेन से ट्रैवल कर रहे हैं तो पायलट्स को कभी भी उन बादलों के अंदर जाने नहीं दिया जाता, क्योंकि थंडरस्टॉर्म का डर तो रहता ही रहता है, लेकिन उसी के साथ पायलट को अपने से दूर का कुछ दिखाई नहीं देता। तो अगर पायलट उसमें गाड़ी चला रहा है, इट इज़ एग्जैक्टली जैसे दिल्ली की ठंडियों में जब फॉग आती है और वो जो आप गाड़ी के एक दो मीटर तक आगे भी नहीं देख पाते ना, बस वैसी कंडीशन है। उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, अपनी गाड़ी को स्लो कर देते हैं, कह रहे भैया धीरे धीरे चलेंगे नहीं तो एक्सीडेंट हो जाएगा। अब जॉनी भाई साहब गाड़ी नहीं चला रहे थे, वो प्लेन चला रहे थे। अब प्लेन को स्लो नहीं कर सकते, वो स्लो किया प्लेन लैंड हो जाएगी। तो जॉनी भाई साहब ने कहा कि यार बादल भले ही हैं, नीचे से उनको एक रेडियो पे रिपोर्ट आ चुकी थी कि उनको एक एरियल सपोर्ट की ज़रूरत है, लेकिन ऐसी सिचुएशंस में फाइटर जेट्स जो हैं वो डायरेक्टली कम्युनिकेट कर देते हैं कि भैया बादल बहुत ज़्यादा है, हम आपकी मदद नहीं कर पाएंगे बिकॉज हमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा। जॉनी भाई साहब ने क्या किया, जैसे मूवी में करते, बादलों को चीरते हुए नीचे आए, देखा भैया कहाँ कहाँ पे लड़ाई हो रही है, ऊपर का अपने दोस्तों को बोला कि सुनो यहाँ यहाँ पे लड़ाई हो रही है, अपने को मदद करना है चलो। उनके दोस्तों ने कहा सुन भाई, ओ हेलो, नीचे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, गाड़ी कैसे चलाएंगे? तो जॉनी भाई साहब ने भी शायद मीम का यूज किया होगा, छोटी बच्ची हो क्या, उन्होंने कहा सुनो, एक छोटा सा काम करना है, मेरे पीछे रहना, जहां जहां पे मैं जाऊं एग्जैक्टली मेरी पाथ को फॉलो करो, और जहां पे मैं फायर करूं बस एग्जैक्ट उसी जगह पे तुम लोग फायरिंग करो, बाकी का मैं देख लूंगा। जॉनी भाई साहब नीचे गए, बाकी दोनों फाइटर जेट जॉनी भाई साहब को फॉलो कर रही हैं, वो नीचे गए, फायरिंग करी, ऊपर गए, नीचे आए वापस क्लाउड्स के, फायरिंग करी, वापस ऊपर गए। और इस बीच में उनके रेडियो पे एक मैसेज आता है कि उनका जो एरियल सपोर्ट है वो एक्चुअली में काम कर रहा है, यानी कि जॉनी जो फायरिंग कर रहे थे it was hitting the target. बस जॉनी भाई साहब को कंफर्मेशन मिला कि उनका काम जो है it is working. बस उन्होंने तीन चार पांच बार यही सेम प्रोसीजर फॉलो किया, एवरीथिंग वेंट फाइन। जो आर्मी थी वो वापस अपने घर पे पहुंच गई and the operation was absolutely successful. हाँ, मतलब वो अलग बात है कि हमने इस टाइप के मिशंस जो हैं वो हमेशा गेम्स में खेले हैं या मिशन इम्पॉसिबल मूवी में देखा है, उन्होंने ये रियल लाइफ में किया, पर कौन सी बड़ी बात है, है ना? और एग्जैक्टली इसी एटीट्यूड के साथ ना उन्हें कभी किसी रियलिटी टीवी शो में बुलाया गया, वापस पहुंचने के बाद वहां पर कोई प्रमोशन नहीं मिला उन्हें, कोई ऐसा अवार्ड भी नहीं मिला उनको, मतलब अपने एरियल सर्विसेज के लिए। जब कुछ सालों बाद साइमन उनसे मिले तो उन्होंने बोला यार गलत नहीं हुआ ये थोड़ा सा, मतलब जो काम आपने किया है वैसे ये होता नहीं है रियल लाइफ में, पर आपने वो किया and there are so many people who are there because of you, तो आपको ऐसा नहीं लगता कि आपको एक मेडल मिलना चाहिए, ऑनर? तो जॉनी भाई साहब ने बड़ा सिंपल सा रिप्लाई दिया, वेल दैट्स माय जॉब, मेरे को उसी के पैसे मिलते हैं, यही यही मुझसे एक्सपेक्टेड था जब मैं एक फाइटर जेट का पायलट बना था। ओके दैट्स ग्रेट. इसके साथ में जॉनी भाई साहब ने कहा कि मुझे उस दिन एक और बड़ा गिफ्ट मिला, it was a very crazy reward. वो ये कि जब मैं वापस वहां पे पहुंचा अपने बेस पे, तो जिस बटालियन को मैंने अभी अभी बचाया था उनके पास ये न्यूज़ पहुंची कि जॉनी है जो उस टाइम पे एरियल में उनके साथ कम्युनिकेट कर रहे थे और वो ब्लाइंड स्पॉट पे हिट कर रहे थे। तो वो लोग आए, मैं उनमें से एक से भी कभी भी नहीं मिला हूँ, लेकिन उस दिन ऐसे गले लगे जैसे बिछड़े यार गले लग रहे हों, क्योंकि उस गले लगने में अगला इंसान सिर्फ इतनी सी बात कह रहा था कि आज अगर मैं जिंदा हूं तो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे कारण, थैंक यू. ये जॉनी जैसे लोग कहां से आते हैं? कुछ क्या क्या होता है, ये पैदा किस तरीके से हो रहे हैं कि भैया इस तरह के बन रहे हैं? क्या इनकी अपब्रिंगिंग में कुछ डिफरेंस है या माजरा क्या है? एक्चुअली में ये इस किताब का सबसे पहला एग्जाम्पल है और उसी के साथ इस किताब का ऐसा समझ लीजिए कि इन अ नटशेल कहते हैं ना, ये वही है।
इस किताब में हम ये समझने वाले हैं कि जब आप एक वर्क प्लेस को चेंज कर देते हो ना, तो लोग एक दूसरे के लिए काम करने में सेल्फलेसली बिल्कुल हेजिटेट नहीं करते। हाँ, मतलब आपके कॉर्पोरेट ऑफिस में जान नहीं मांगी जाएगी आपसे, लेकिन आप लोग नोटिस कीजिएगा कुछ ऑफिसेज में एम्प्लॉयज एक दूसरे के लिए बहुत कुछ कर जाते हैं और उसके रिटर्न में उन्हें बॉस के थपथपी या you know एक एनकरेजमेंट ऐसा कुछ भी नहीं चाहिए होता है। They just do it because वो उनका दोस्त था, वो उनका कलीग था और उन्हें लगा कि ये करना सही है। ये एटीट्यूड कैसे डेवलप करते हैं, वो है Leaders Eat Last. ये एटीट्यूड जब आता है तो किस तरह की एडवांटेजेस होती हैं कंपनी में, वो है Leaders Eat Last. अगर ये एटीट्यूड किसी कंपनी में नहीं हो तो किस तरह की प्रॉब्लम्स उस कंपनी को झेलनी पड़ती है, भले ही आप उस एम्प्लॉय को न जाने कितने पैसे दे दो। That is leaders eat last. इस किताब के अगले एपिसोड्स में आपको न जाने कितनी ऐसी कहानियां, इतने एनेक्डोट्स मिलने वाले हैं जिसमें आप लोग सिंपल समझ जाएंगे कि भैया कुछ टीम्स दूसरी टीम से ज़्यादा बेटर क्यों परफॉर्म करती है। और हमारे अगले एपिसोड के जो हीरो हैं उन भाई साहब का नाम है बॉब चैपमैन। इन्हें एक ऐसा सीईओ माना जाता है कि अगर डूबती कंपनी पे भी हाथ रख दें तो उसकी नैया पार लगवा सकते हैं। क्यों? कौन है ये बॉब चैपमैन भाई साहब और इनके पास ऐसा क्या जादू है? Well, that is the story of the next episode. आपका इंतजार रहेगा। साउथ कैरोलिना एक ऐसी कंपनी जो पूरी तरह से डूबने की हालत पे थी। वो कंपनी बेचने पे आए तो एक जनाब सामने आए जिन्होंने उस कंपनी को खरीदना चाहा और जब वो खरीदने के लिए गए तो सब लोगों ने उसे काफी बेवकूफ बुलाया, लेकिन वहीं पे जो उसके दोस्त थे, जो उसके बोर्ड मेंबर्स थे, उन्हें पता था कि यार ये हमेशा ऐसी डूबती कंपनीज पे ही इन्वेस्ट करता है और पता नहीं फिर ये कुछ तो भी करता है, इसकी स्ट्रैटेजी है कुछ, इसकी टीम है। उसके बाद कंपनी के नक्श कदम बदल जाते हैं। उस भाई साहब का नाम था बॉब चैपमैन। कौन है ये बॉब चैपमैन? बस वही हमारे इस एपिसोड की कहानी है। Let us find out together. Hello जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं Simon Sinek की लिखी किताब Leaders Eat Last की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। हाँ जी, तो Bob Chapman South Carolina company खरीदी, वो उनके जो सीईओज थे, बोर्ड मेंबर्स थे, दे वर ऑल वेटिंग कि भैया जैसे दूसरी कंपनीज के होते हैं अब इनके स्ट्रैटेजिस्ट आएंगे, एक बोर्ड मीटिंग होगी, एक टीम प्लानिंग होगी, this and that. अब बॉब चैपमैन जाके एम्प्लॉय के साथ बैठ गए।
Everybody was like excuse me, पहली मीटिंग तो हमारे साथ होनी चाहिए, हम कंपनी के दिग्गज लोग हैं। वो सीधा फैक्ट्री वर्कर्स के बीच में जाके बैठ गए और उनसे बात करने लगे। इतने में एक भाई साहब आए जिनका नाम था रॉन कैंपबेल। 27 इयर्स से इस कंपनी में काम कर रहे थे। तो जब वो वापस आए उन्होंने कहा यार ये तो परफेक्ट बंदा है जिससे पूछना चाहिए कि भैया इस कंपनी का क्या हाल है, पसंद है तो क्या पसंद है, नहीं पसंद तो क्या नहीं पसंद है। तो कैम्पबेल से जैसे ही पूछा तो वो बड़े नर्वस से हो गए और उन्होंने कहा वो तो मैं बात कर सकता हूँ आपसे, लेकिन आप गारंटी करो कि भैया अगर मैंने आपसे बात करी तो कल मेरी जॉब नहीं जाएगी। उन्होंने कहा अगर कल तुम्हें कुछ भी तकलीफ होती है तो तुम सीधा मुझे फ़ोन करोगे, और उन्होंने सीधे सीधे अपना नंबर ही दे दिया। ठीक है, रॉन भाई साहब ने सीधे सीधे बताया कि भैया जैसे ही मैं इस प्लांट पे वापस आया हूँ, यानी जिस जगह पे वो काम करता था, ऐसा लगा जैसे मेरी आज़ादी मुझसे छीन ली हो। मैं जहाँ पहले काम करता था वहाँ भी इतना दिक्कत नहीं फील होता था, लेकिन जैसे ही मैं इस फैक्ट्री में आता हूँ सडनली अच्छा अच्छा सा नहीं लगता है। ऐसा लगता है जैसे मेरी पूरी की पूरी आज़ादी ना अब किसी के अंगूठे के पास चली गई है कि जब वो टाइम बताएगा तो मैं बाहर जा सकता हूँ, जब वो टाइम बताएगा तो मैं खाना खा सकता हूँ, और ये बात मुझे अच्छी नहीं लगती। मैं उसी दरवाजे के अंदर जाता हूँ जिस दरवाजे में इंजीनियर्स और अकाउंटेंट्स जाते हैं, वो लोग अपने ऑफिस की तरफ जाते हैं, मैं अपनी फैक्ट्री अपने प्लांट की तरफ जाता हूँ, लेकिन उसके बाद सब अलग हो जाता है। उस डोर के अलावा हमारे बीच में कुछ भी सिमिलर नहीं है। वो डिसाइड करते हैं कि भैया मैं सोडा कब पी सकता हूँ, मैं लंच कब कर सकता हूँ, मैं ब्रेक कब ले सकता हूँ। मुझे उस बेल का इंतज़ार करना पड़ता है। और मैं अकेला नहीं हूँ ऐसे, बाकी सब लोग सेम टू सेम फील करते हैं। ऐसा लगता है एक ही कंपनी के एम्प्लॉयज ज़रूर हैं, लेकिन वो एक अलग कंपनी में काम करते हैं और हम एक अलग कंपनी में। अगर हमें सिर्फ और सिर्फ एक फ़ोन कॉल भी करना हो तो हमें जाकर उनसे परमिशन लेनी पड़ती है। बुरा लगता है। और इसे बताते बताते उस एम्प्लॉय ने अपनी सबसे बड़ी प्रॉब्लम बताई कि जो स्पेयर मशीन के जो पार्ट्स होते हैं ना, उसे एक लॉक्ड केज के अंदर रखा जाता है, ताकि अगर एक वर्कर को उनमें से कोई सा भी पार्ट चाहिए तो उनको बाहर जाना पड़ता है उस पिंजरे के, और वहाँ के जो एम्प्लॉई हैं उनसे बोलना पड़ता है, फिर वो उसको ताले को खोलते हैं, अंदर से वो पार्ट निकालते हैं, हमें देते हैं। यार हमारा काम है ना, फैक्ट्री में जो काम कर रहे हैं उन्हें पता है कि कब ज़रूरत पड़ेगी, इसको लॉक करके क्यों रखा हुआ है, हम चोरी थोड़ी कर लेंगे। कैम्बल थोड़ा सा इमोशनल हो गए ये सारी बातें करते करते। चैपमैन ने बड़े ध्यान से सुना। बॉब भाई साहब ने कहा कि ठीक है, इसके अलावा कोई प्रॉब्लम? बोला नहीं, मतलब टॉप ऑफ द माइंड पे तो यही है, बाकी मेरी नौकरी नहीं जानी चाहिए। चैपमैन हंसते हंसते वहां से चले गए। उन्होंने किसी से कुछ भी नहीं कहा और सीधे सीधे अगले दिन से कंपनी में नए रूल्स लगा दिए कि जितने भी ये जो स्पेयर पार्ट्स और ये फलानी चीज़ें होती हैं, ये फैक्ट्री वालों का है, तो उनको किसी से परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है। उस पिंजरे को वहाँ से हटाया गया, पार्ट्स सबके लिए ओपन कर दिए गए। पार्ट्स चोरी हो सकते थे, लेकिन चैपमैन ने भरोसा करना ज़्यादा ज़रूरी समझा। उसके बाद उन्होंने जितने भी ये जो फ़ोन कॉल्स वगैरह थे वो सारे के सारे एम्प्लॉयज़ के लिए कम्प्लीटली फ्री कर दिए। आपको कोई कॉइन डालने की झंझट नहीं है, ये दिक्कत नहीं है, वो दिक्कत नहीं है, आपको जब मन करे आप बिना किसी से परमिशन लिए आप ये काम कर सकते हैं। अगर आपका काम ख़त्म हो चुका है, आपको भूख लग रही है, आप अपने टाइम से खाना खा सकते हैं। दरअसल चैपमैन अपनी ज़िंदगी में बहुत पहले एक बेसिक सा रूल समझ चुका था। अगर आपको इंसानों का ट्रस्ट जीतना है तो सबसे पहले इंसानों को इंसानों की तरह ट्रीट करो। चैपमैन का ये नया स्टाइल ऑफ वर्किंग को इफेक्ट लेने में ज़्यादा समय नहीं लगा। एक एम्प्लॉय था, पेंट डिपार्टमेंट में काम करता था, उसकी ज़िंदगी में एक पर्सनल अलग ही क्राइसिस चल रही थी। बेचारे की जो वाइफ थी वो काफ़ी सिवियर डायबिटिक पेशेंट हो चुकी थी and she was actually about to lose a leg. उसको ऑब्वियसली उसके साथ रहना था, काफ़ी सारी मदद करनी थी, लेकिन घंटे के हिसाब से उसे पैसे मिलते थे। अब अगर वो नौकरी छोड़ देगा तो बिल कैसे चुकाएगा? इतने में बाकी जो एम्प्लॉयज़ थे उन्होंने बिना उससे कुछ कहे, बिना किसी को कुछ बताए, वो सीधे जो मैनेजमेंट टीम है उनके पास पहुंच गए और कहा कि हमारी जो पेड वेकेशन लीव्स हैं जो हर एम्प्लॉय को मिलती है, वो आप हमारी वाली इसकी तरफ ट्रांसफ़र कर दो। ऐसे करके अलग-अलग एम्प्लॉयज़ अपनी अपनी वेकेशन उसको देने लग गए। देखो यार, बात बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। जब वो लोग इस तरह से काम करने लग गए, एक दूसरे की मदद करने लग गए, तो कहीं ना कहीं वो कंपनी का भी एक you know एक अब मेरा है ये कंपनी मेरी है, ये मशीन मेरे हैं वाले एटीट्यूड से काम करने लगे। मशीन्स काफ़ी अच्छे से रखी जाने लगी, इसका मतलब मशीन का जो ख़राब होना था वो कंपैरेटिवली काफ़ी कम हो गया। और इन सब चीज़ों से उनके जो बीच-बीच में बहुत ज़्यादा काम रुकते थे, अब वो भी नहीं रुकने लगे because they were in a flow, they were happy, they were working. और इसी बात पे हमारे राइटर भाई साहब ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात लिखी है कि क्या काम के टाइम थोड़ा हंसी मजाक नहीं हो सकता? काम के टाइम फन नहीं हो सकता? क्या हमें अगर एंजॉय करना है तो ज़रूरी है काम खत्म करें, घर जाओ, घर में ही जाके एंजॉय होता है? काम में हम खुश क्यों नहीं रह सकते हैं? एक रिसर्च कंडक्ट करी गई थी अमेरिका में, जिसमें ये पता चला कि सिर्फ और सिर्फ 20% अमेरिकन्स जो थे वो अपने काम को एक्चुअली में प्यार करते थे। 20% अमेरिका में इतने सारे अलग-अलग पैशन्स हैं, इतने सारे अलग-अलग करियर्स हैं, उसके बाद भी वो नंबर 20% पे है। अब वही नंबर इमेजिन करके देखो इंडिया, जहां पर सिर्फ और सिर्फ इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, लॉयर्स और इस टाइप की मेन स्ट्रीम प्रोफेशंस को ही हम प्रमोट करते हैं, यहाँ पे ये सेटिस्फैक्शन का नंबर क्या होगा? कभी सोचा है?
एक सिंपल सी बात है इस एपिसोड को खत्म करने से पहले, एक लीडर बनना एक पेरेंट की तरह होता है। आप अगर अपने एम्प्लॉयज को एक अपनापन टाइप का फील नहीं करवा सकते ना, I am sorry, आप एक अच्छे लीडर नहीं बन सकते। But finally it is time to discuss the circle of safety. ऐसा समझ लीजिए इस किताब का अगर एक सारांश है तो वो यही है, सर्कल ऑफ सेफ्टी। तो क्या करना है इस सर्कल में? जब मैनेजर हमारी तरफ चलता हुआ आए तो हम सारे के सारे गुट बना के सर्कल बना के खड़े हो जाएं, क्या ऐसा कुछ है यहाँ पे, या फिर इसका मतलब कुछ और है? वेल, अगला एपिसोड आपका इंतजार रहेगा। अब से आप सबके सब अपनी डिक्शनरी में से आई, मी, माई ऐसे शब्द उठा के फेंक देंगे एंड अब से आप सिर्फ और सिर्फ we, Together, अस इस टाइप के वर्ड्स को यूज करेंगे। यूएस स्टेट्स में जब मरीन ट्रेनिंग करी जाती है तो ये सबसे पहली लाइन है जो सैनिकों को बताई जाती है। हाँ, मतलब जब वॉशरूम जाना हो तो शायद वो लोग जा सकते होंगे अकेले, <laughs> लेकिन अपार्ट फ्रॉम that भैया ये आई, मी, माई जैसे शब्द वो लोग नहीं बोल सकते। देखो कॉन्सेप्ट बड़ा ही सिंपल सा है। जब थर्टीन वीक्स के बाद वो फाइनली मरीन सिलेक्ट होते हैं और उनको वो जो बैज मिलता है ना, वो पिन वाला, वो अपनी मुट्ठी में बंद करके आंखों में आंसू लिए खड़े होते हैं विद अ प्राइड कि मैं अब एक मरीन हूँ। And marines are considered to be earth के सबसे ज़्यादा जो इफेक्टिव फोर्सेस होती हैं उनमें से एक उनको माना जाता है। क्यों होते हैं मरीन्स ऐसे? रीज़न बहुत ही सिंपल सा है। मरीन्स के अंदर एक सर्कल ऑफ सेफ्टी का कॉन्सेप्ट होता है। सर्कल ऑफ सेफ्टी को अपन समझने के लिए एक कहानी पे चलते हैं जो वैसे तो बच्चों को नर्सरी में सुनाई जाती है, लेकिन आप भी सुन लीजिए अगर नहीं सुना हो तो। भाई एक कहानी है कि शेर था, उसे खाना खाना था और उसके सामने एक वाइल्ड बफेलोज का झुंड खड़ा था। एकदम डिस्कवरी चैनल चला दीजिए अपने सामने। अब जब वो खाना हंट करने के लिए जाता तो जितने भी ये बफेलोज होते थे वो भैया वो सर्कल बना के खड़े हो जाते। तो वो अगर किसी को भी खाने की कोशिश करता तो उसको हर जगह से सींग पड़ते थे। अब ऐसे करके वो लोग बफेलोज रहते थे, शेर बेचारा भूखा मर रहा था। एक दिन उनके आपस में कुछ लड़ाई हो गई। उसने कहा कि भैया नहीं, हम तो यहाँ पर खाना खाएंगे। कुछ बफेलोज ने कहा हम उस साइड पे खाना खाएंगे, और सब लोग अलग हो गए। इस बार जब शेर मारने के लिए आया तो चूंकि वो लोग सारे अलग खड़े थे तो कोई किसी को बचा नहीं पा रहा था। शेर ने मार दिया। देखो रूल बड़ा ही सिंपल सा है। आप लोग जब टीम में काम कर रहे हैं और अगर उस टीम में सर्कल ऑफ सेफ्टी नहीं है, कोई किसी की पीठ नहीं देख रहा है, तो आपके ऊपर नेगेटिविटी आना या आपको अकेले प्रॉब्लम में जाने के चांसेस जो हैं वो ज़्यादा हैं। देखिए अगर आप एक आर्टिस्ट हैं और आपके काम से सिर्फ और सिर्फ आप ही को फर्क पड़ता है, भाई कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन अगर आप लोग एक टीम में काम करते हैं तो कृपया करके वो लाइन होती है ना, there is no I in a team, इसे अपने मन में एकदम रटवा लीजिए। देखो ऐसा है ना बॉस कि जब आप एक टीम में काम करते हो और आप ये आई वाली मेंटालिटी, मैं वाली जो मेंटालिटी होती है वो लेकर के चलते हो, तो उस टाइम पे अगर कुछ गड़बड़ होती है ना, तो सिर्फ आप इफेक्ट नहीं होते, आपकी पूरी की पूरी टीम आपकी बेवकूफ़ी के कारण, आपके सेल्फिशनेस के कारण, या फिर आपके उस अरे कोई बात नहीं देख लेंगे वाला जो एटीट्यूड है उसके कारण इफेक्ट होती है। And that is not right. अगर आपके कारण आपकी जिंदगी इफेक्ट हो रही है उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन टीम में ऐसा नहीं होता। अब देखो यार, एक बात, हमारी एक छोटी सी कहानी आने वाली है, वो कहानी बताने से पहले बहुत प्यारी सी बात है, इसको जरा समझना। देखो इस दुनिया में ना डेंजर ही डेंजर है, हर जगह, जहां देखो वहां डेंजर है। और ऐसा है कि बहुत सारे लोग, बहुत सारे एंटिटीज हमारी जिंदगी जो होते हैं वो काफ़ी मिजरेबल करने के लिए हमेशा एकदम रेडी रहते हैं। It's nothing personal, दुनिया ऐसी ही है। तो सबसे पहले तो इस बात को एक्सेप्ट करो कि डेंजर हर जगह है। तो जब आप एक टीम में काम करते हो तो उस टाइम पे जब आप अपनी ढाल नीचे करते हो ना, तो क्या होता है इसको समझने के लिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। स्पार्टन्स जो हैं, they are considered to be एक वॉरियर सोसाइटी है, ग्रीस में रहा करते थे। कहते हैं कि अगर किसी की भी मतलब लड़ाई करते समय भाई ये सामने नहीं आना चाहिए वाला वो जो एक एटीट्यूड आता है ना, वो स्पार्टन्स के लिए हुआ करता था। क्योंकि स्पार्टन्स का जो लड़ने का तरीका, जो डिसिप्लिन, बच्चों को बचपन से ट्रेनिंग मिलती थी, एवरीथिंग वाज लाइक that. लेकिन इनके आपस में एक रूल था, सर्कल ऑफ सेफ्टी का। इस रूल के अकॉर्डिंग अगर लड़ाई करते करते आपकी तलवार उड़ जाए, गिर जाए, आपकी गर्दन गिर जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर आपने गलती से भी अपने हाथों से अपनी ढाल को गिरा दिया तो इसको एक ऑफेंस की तरह माना जाता था। और दुश्मन आपको मारे ना मारे, आप जब वापस लौटते थे तो हो सकता है कि आपकी खुद की बटालियन आपकी गर्दन को आपके शरीर से उड़ा दे। रीजन इसका बहुत ही सिंपल था, जब आप तलवार खोते हैं या आपकी खुद की जान जाती है तो भैया आपने अपना बेस्ट दिया, कोई बात नहीं। लेकिन जैसे ही आपकी ढाल नीचे होती है, सिर्फ आप वल्नरेबल नहीं हैं, दुश्मन के पास अब एक ओपनिंग आ चुकी है। जस्ट because आपने ढाल नीचे करी, वो जो पूरी की पूरी फॉर्मेशन जो जिसके अंदर दुश्मन घुस नहीं पा रहे थे, उनके तीर अंदर घुस नहीं पा रहे थे, सिर्फ और सिर्फ आपके ढाल नीचे करने के कारण दुश्मन को एक एंट्री मिल गई। यानी अगर डिफीट होता है तो उसकी सबसे बड़ी वजह आपकी वो बेवकूफ़ी थी या आपकी वो थकान थी।
सर्कल ऑफ सेफ्टी के अंदर लीडर्स का सिर्फ एक ही काम है, उनको इस बात का ध्यान रखना पड़ता है कि कैसे भी करके वो सर्कल जो है उसमें किसी की ढाल नीचे ना हो, सब एक दूसरे के लिए खड़े हों और उनको इस बात का भरोसा हो कि कल की डेट में अगर मेरे ऊपर कोई तकलीफ आती है तो मेरे दोस्त भी, मेरा मैनेजर भी, मेरे बॉस भी मेरे लिए खड़े हैं। जो वीक लीडर्स होते हैं ना, ये क्या करते हैं, एक इनर सर्कल बना लेते हैं। इनर सर्कल क्या होता है भाई, हाँ हाँ we are all a family, this company is a family करके बोल देते हैं, लेकिन उनको पता होता है कि फैमिली तो सबको बोल रहे हैं, लेकिन इनकी एक अंदर की टीम है, वो कुछ मैनेजर्स, वो कुछ एम्प्लॉयज़ और वो बॉस के जो चमचे होते हैं। ऐसे में क्या होता है ना, पूरी टीम को पता होता है कि भैया कल की डेट में कोई मुसीबत आएगी तो सबसे पहले हमारे मत्थे पड़ेगी, और जब तक वो इनके पर्सनल लोगों के ऊपर नहीं जाती ना, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ऐसे में सर्कल ऑफ सेफ्टी पूरी तरह से फेल हो जाता है। आपकी पूरी की पूरी टीम को एब्सोल्यूट इक्वल फील करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और एज ए लीडर आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो कल्चर आप लोग डेवलप करते हैं उस कल्चर में कोई भी ना डरा हुआ महसूस ना करे, कोई भी ये महसूस ना करे कि अगर कल की डेट में मेरे ऊपर प्रॉब्लम आई तो कोई मेरे साथ नहीं खड़ा होगा। होंगे, हम सब होंगे। जब ये एटीट्यूड आ जाता है ना तो काफ़ी सारी चीज़ें बदलती हैं। एनी how, हमारे अगले एपिसोड के लिए एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि जो ये जॉब स्टेबिलिटी वाली बात होती है, क्या इससे वाकई में कंसर्न होना चाहिए, क्या इससे प्रॉब्लम होती है? और मोर इंपॉर्टेंटली अगर ये सर्कल ऑफ सेफ्टी नहीं हो तो ये थियोरेटिकल बातें तो हमने कर ली, प्रैक्टिकल बातें भी हमने कर ली, लेकिन क्या हेल्थ पे इशू पड़ सकता है? वेल, अगला एपिसोड आपका इंतजार रहेगा। साल 2011 में यूनिवर्सिटी ऑफ कैनबेरा ऑस्ट्रेलिया में एक स्टडी हुई, और जब ये स्टडी का रिजल्ट आया, जब ये रिसर्च का रिजल्ट आया, तो बड़ी इंटरेस्टिंग बात सामने आई। लोग कहते हैं ना कि जॉब स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, भैया जॉब हो ये ज़्यादा ज़रूरी है। एक्चुअली में ये रिजल्ट के अकॉर्डिंग अगर आपकी जॉब है और आप उस जॉब को करते समय खुश नहीं हो, that is actually worse for you health wise than not even having a job. यानी कि आप अनएम्प्लॉयड घर में बैठे हो, वो फिर भी आपकी सेहत के लिए अच्छा है, लेकिन अगर आप एक ऐसा काम कर रहे हो जिसमें आपका मन नहीं लग रहा, तो आप डिप्रेशन, एंजाइटी, इन जैसी चीज़ों के पेशेंट बहुत आसानी से बन सकते हैं, और इनके चलते कई सारी फिजिकल बीमारियां आपको बहुत आराम से घेर सकती है और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपको ये बीमारी हो क्यों रही है। इस एपिसोड में हम बड़ी इंटरेस्टिंग चीज जानने वाले हैं जिसे कहते हैं कंट्रोल ओवर योर जॉब। इसका मतलब क्या है? वेल, हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं Simon Sinek की लिखी किताब Leaders Eat Last की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे।
हाँ जी, तो हम बात कर रहे थे कंट्रोल ओवर योर जॉब की। देखो, मुद्दा बड़ा ही सिंपल सा है। आप न जाने किस पोजीशन पे बैठे हो या आप कितनी बढ़िया सी मतलब you know high rank पर बैठे हो, अगर आपकी जॉब में आपको ऐसा नहीं लगता कि आप अपनी नौकरी को कंट्रोल कर रहे हैं, तो आप उस जॉब में स्ट्रेस्ड आउट फील करेंगे। सालों पहले ब्रिटेन के साइंटिस्ट ऑलरेडी इस बात को कंक्लूड कर चुके थे कि जितना कम कंट्रोल आप महसूस करेंगे अपनी जॉब के ऊपर, आपको उतना ज़्यादा स्ट्रेस होगा। ये इसका सीधा सीधा रिलेशन है। आप चाहे कितनी बड़ी पोजीशन पे क्यों ना बैठे हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपकी सैलरी कितनी हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर at the end of the day आपको अपने काम को लेकर वो सेंस ऑफ प्राइड नहीं है और आपको ऐसा नहीं लग रहा कि आपकी जॉब को एक्चुअली में आप कंट्रोल कर रहे हैं, वो कहते हैं ना किसी की हाथ की कठपुतली बन जाना, अगर आप सिर्फ और सिर्फ वो पपेट हो तो आप स्ट्रेस्ड आउट फील करोगे, एंड दैट्स अ फैक्ट। क्या आपको पता है कि दो रिसर्चर्स हैं जिन्होंने बॉस्टन कॉलेज के अंदर अपने स्टडीज़ को परफॉर्म किया, तब उन्हें ये पता चला कि भैया जो एक बच्चा होता है ना, उसका जो मेंटल स्टेट होता है, वेलबींग कहते हैं ना कि आपकी मेंटल हेल्थ बच्चे की अच्छी है कि नहीं है, उसका इस बात से ज़्यादा कनेक्शन नहीं कि उसके मम्मी पापा बहुत लंबा लंबा काम करते हैं और कम टाइम स्पेंड करते हैं। उसका ज़्यादा रिलेशन इस बात से है कि जब पापा मम्मी घर आते हैं तो उनका मूड कैसा होता है। बात बड़ी सिंपल सी है, अगर आपके बच्चे हैं और आप नाइट ड्यूटी करते हैं, आप उनको उतना टाइम नहीं दे पाते, बस थोड़ा सा टाइम दे पाते हैं, वो फिर भी ठीक है। लेकिन अगर आप भैया कम टाइम के लिए काम करते हैं, लेकिन घर में आने के बाद आपका मूड ख़राब रहता है, आपका काम अच्छा नहीं चल रहा, वो चीज़ आपके चेहरे पे दिखाई देने लगती है, आपके बच्चे उस बात से ज़्यादा नेगेटिवली इफेक्ट होंगे। And this again is a proven fact. देखिए क्या है, at the end of the day हम लोग सालों से इकट्ठा ही काम कर रहे हैं और हम लोगों के अंदर वो सेंस होता है ना कि एक दूसरे को हमें बचाना है, वो वो है, उसका हम कुछ नहीं कर सकते, वो वैसे का वैसे ही रहेगा, वो हमारे जेनेटिक कोड के अंदर है। अब देखो हाथी भी भैया हमारे साथ कितने हजारों मिलियन सालों से हैं, ठीक है, लेकिन वो लोग तो वैसे के वैसे ही हैं जैसे पचास हजार साल पहले होते थे, लेकिन हम लोग कितने इवॉल्व हो चुके हैं। पर इवॉल्व का मतलब है कि भैया हमने घर अच्छे बना लिए, हमने नई नई जॉब्स ढूंढ ली, हमने खुद को सिविलाइज कर लिया, लेकिन हमारे रूट्स अब भी वैसे के वैसे ही हैं। हम लोग आज भी उन वो टीलों के जो उसूल होते थे ना कि भैया वफादारी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन सारे कॉन्सेप्ट्स को हम अभी भी अपने अंदर कैरी करते हुए चलते हैं। और इसी क्वालिटी के कारण इंसान इतने सालों से जिंदा है और सरवाइव कर पाया। अगर हम लोग भी अपना अपना एक एक कोना पकड़ के खड़े हो जाते हैं ना कि मतलब सब धोखे धगाड़ी कर रहे हैं, किसी को किसी से मतलब नहीं है, नहीं हो पाती बात इतनी आगे, नहीं हो पाते हम इतने ज़्यादा सिविलाइज्ड। लेकिन इतने ज़्यादा सिविलाइज्ड होने की जो कहते हैं ना कि भाई हर चीज़ की कुछ ना कुछ तो कीमत होती है, तो कीमत हमने चुकाई है। पहले कंपैरेटिवली जितना ट्रस्ट हुआ करता था सोसाइटी में, आज की डेट में कहा जाता है उसका ट्वेंटी परसेंट भी एग्जिस्ट नहीं करता है। और इससे हमारी सोसाइटी पे कई तरह से नेगेटिव इफेक्ट पड़ रहा है। अगर आप लोगों ने Pirates of the Caribbean movie नहीं देखी तो उस मूवी का ना एक बहुत इंपॉर्टेंट सीन आता है जहां पर पायरेट्स के बीच में ये उसूल होता है कि अगर किसी ने भी बगावत करी, ट्रेचरी करी, यानी कि धोखा देने की कोशिश करी बाकी के ग्रुप मेंबर्स को, तो मर्डर का और उन्होंने जो किया है धोखे धकाड़ी में, इसमें कोई फर्क नहीं देखा जाता था। And the result was direct death. क्योंकि सिंपल सा मानना है, अगर आप ट्रस्ट तोड़ते हैं तो आप सिर्फ और सिर्फ अगेन खुद इफेक्ट नहीं होते हैं, आप पूरी की पूरी टीम का जो मोराल है उसे कम कर देते हैं। तो आपको अगर ट्रस्ट नहीं तोड़ना है तो एक सिंपल सी बात है, आप अगर कंपनी में काम करते हैं और अगर आप खुश हैं तो आप क्यों जबरदस्ती किसी की जिंदगी में कोई अड़चन लाने की कोशिश करेंगे? All of this negative things happen जब आप अपने काम से खुश नहीं होते, और जब आप खुश नहीं होते आप नेगेटिव बातें करते रहते हैं, आपको किसी के होने नहीं होने से कोई फर्क नहीं पड़ता उस कंपनी में। इससे बचने के लिए देखो बहुत सिंपल सिंपल से कॉन्सेप्ट होते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे सोशल इंटरैक्शंस को ज़्यादा करना किसी भी टीम के अंदर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। छोटी छोटी पिकनिक्स चले गए, है ना, कंपनी के अंदर छोटे छोटे गेट टुगेदर्स रख लिए। बात बड़ी सिंपल सी है, एक दूसरे के साथ बातें करते रहनी है, है ना। काम करने जा रहे तो सिर्फ हमें जाना है, कंप्यूटर को सामने बैठना है, कुटर कुटर करके काम करना है, या फिर अगर आप एक टीचर भी हैं तो सिर्फ जाना है, पढ़ाना है, घर आना है। इस टाइप के एटीट्यूड से काम नहीं होता। आपको थोड़ा सा सोशलाइज करना पड़ेगा, ज़्यादा नहीं। अगर आप एक इंट्रोवर्ट हैं तो मैंने इसके पहले एक किताब करी थी, क्वाइट नाम की, सुजन केन की किताब है, आप उसे बिल्कुल सुन सकते हैं। उसके अंदर हमने इंट्रोवर्ट्स के साइड से भी इस दुनिया को देखा है। लेकिन चाहे बात कुछ भी हो, अगर आप एक टीम के अंदर काम करते हैं और अगर आप अपनी जॉब से खुश हैं तो आप चाहे एक इंट्रोवर्ट हो चाहे आप एक्सट्रोवर्ट हो, आप अपने आप दूसरों से सोशलाइज करेंगे, क्योंकि बाकी के लोग आपको ना अपने लगेंगे, क्योंकि वो काम आपको अपना लगता है। और इसी के साथ हमारे राइटर भाई साहब हमें चार केमिकल्स के बारे में बताते हैं, और प्रैक्टिकली ये जो केमिकल्स होते हैं ना, ये आपको हैप्पी फील करवाते हैं। ये केमिकल्स के नाम है एंडोर्फिन, डोपामीन, सेरोटोनिन, ऑक्सीटोसिन, भूल जाओ इन सबको, ठीक है। <laughs> अगले एपिसोड में हम इन्हीं चार केमिकल्स की बात करेंगे, लेकिन हमारे जो राइटर भाई साहब है ना, उन्होंने इनको बड़े इंटरेस्टिंग नाम दिए। मैंने कहा था ना ट्रेलर में, इनका जो सबसे किलर मूव होता है वो ये है कि he knows how to talk with our generation. तो उन्होंने इसके नाम क्या दिए हैं वो हम अगले एपिसोड में देखेंगे। इनमें से कुछ को वो सेल्फिश केमिकल बुलाते हैं और दो केमिकल्स को वो सेल्फलेस केमिकल बुलाते हैं। क्यों कहते हैं ऐसा? और इसके साथ में हमारे राइटर भाई साहब ये भी कह रहे हैं कि ये चारों के चारों केमिकल इक्वली इंपॉर्टेंट होते हैं।
क्या होते हैं ये केमिकल, क्यों ये हमारे लिए एक हैप्पी केमिकल के रूप में काम करते हैं और हमारा शरीर जो है इन केमिकल्स के कारण ही एक्ट करता है, इसका मतलब क्या है? वेल, अगला एपिसोड आपका इंतजार रहेगा। यार इस एपिसोड के बिगनिंग में ना हमारे राइटर भाई साहब ने एक बात बताई है जो काश मुझे किसी ने पाँच साल पहले बता दी होती तो मेरा इतना वेट गेन नहीं होता। राइटर भाई साहब कहते हैं कि ये तो कॉमन नॉलेज है कि जब भाई आपको भूख लग रही होती है तब आपको सुपरमार्केट कभी नहीं जाना चाहिए। किसने कहा ये कॉमन नॉलेज है? और कॉमन नॉलेज है तो ये कॉमन मेरे पास क्यों नहीं आई? <laughs> मैंने ये कितना इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, जब आपको भूख लग रही है तब आप कभी भी सुपरमार्केट नहीं जाते, क्योंकि जब भी आप किसी स्टोर चले जाते हो तो आपको लगता है मैं ये भी खा सकता हूँ, वो भी खा सकता हूँ, ये ऐसा भी है वैसा भी है, और एंड में आप ओवर सामान खरीद लेते हो क्योंकि आपको भूख जम के लग रही है। घर आते हो दो पैकेट में आपका पेट भर चुका होता है या एक पैकेट में, और बाकी सब जो आप लाते हो वो एक्सेस हो जाता है। मैं वो एक्सेस भी उठा के खा लेता था। आज शह ये ये कॉमन नॉलेज थी, मुझे नहीं पता, बट चलो कोई बात नहीं। लेकिन this is not the point of this episode. Writer भाई साहब का ये कहना है कि चलो भूख लग रही है तो वहां जा रहे हैं, इसमें सेंस बनता है, लेकिन जब हमें भूख नहीं लग रही तब हम सुपरमार्केट क्यों जाते हैं? भाई भूख ही नहीं लग रही है, उसके बावजूद अनाज लेने जा रहे हैं या चावल लेने के लिए जा रहे हैं, हम दाल वगैरह ले रहे हैं, भैया सब्जियां खरीद रहे हैं, भूख तो नहीं लग रही, फिर क्यों खरीद रहे हो? इसके पीछे की वजह क्या है? और क्या इसके पीछे की वजह बहुत सिंपल है या फिर सालों से चल रहा एवोल्यूशन इसका आंसर है? वेल, पता लगेगा इस एपिसोड में। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं Simon Sinek की लिखी किताब Leaders Eat Last की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। हाँ जी, तो जो हमारे पूर्वज हुआ करते थे, ठीक है, उन्होंने ना एक ऐसा समय देखा था जब खाने की ना अर्थ पे बड़ी किल्लत हो गई थी। मतलब अब अर्थ पे था कि उनके आसपास था ये तो नहीं पता, लेकिन इतना ज़रूर पता है कि उस समय ऐसे सुपरमार्केट, ऐसे हाइपर सिटी और ये सब नहीं हुआ करते थे, मॉल्स नहीं हुआ करते थे। तो उस टाइम पे यार अब जब भूख लग रही है और आप ढूंढ रहे हो तब कोई जानवर भी नहीं मिल रहा है और ये खाना उगा कर खाना है, ये वाला भी you know उन लोगों ने सीखा नहीं था फार्मिंग और इन सब के बारे में। तो हमारे जो एंसेस्टर्स हैं वो तो भूखे मर जाते, लेकिन वक्त वक्त पे मदर नेचर उन्होंने मैं बड़ी मदद करी है हमारी। तो ये जो मदर नेचर है उन्होंने ना इंसानों के अंदर दो केमिकल दिए।
एक का नाम है एंडोर्फिन, दूसरे का नाम है डोपामीन, और इसे हमारे राइटर भाई साहब बुलाते हैं सेल्फिश केमिकल्स। लेकिन वो इस बात को पूरी तरह से क्लियर करते हैं, जैसा मैंने पिछले एपिसोड के एंड में भी कहा था, सेल्फिश को गलत तरीके से मत लीजिएगा। सेल्फिश का मतलब बहुत ही सिंपल है, अगर ये केमिकल नहीं होते भूखे मर जाते हम, तो इनका होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन इनका काम कैसे होता है वो समझना थोड़ा सा ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले आता है एंडोर्फिन। एंडोर्फिन का बड़ा ही सिंपल सा काम है, भगते रहना है। देखो मतलब बहुत ही सिंपल है। पुराने ज़माने में जब भैया हम लोग हंटिंग करने के लिए जाते थे तो एक समय के बाद हमारा शरीर थकने लगता था। तो मदर नेचर ने हमारे अंदर एक ऐसा केमिकल डाला जिसे हम एंडोर्फिन बुलाते हैं कि जब हम लोगों के अंदर वो थकान आती है तो थोड़ा सा हमें एक सेंस ऑफ अचीवमेंट सा लगने लगता है, ऐसा लगने लगता है कि अभी तो हम और भग सकते हैं। ये कई लोगों को सुनने में मजाक लग रहा होगा, मगर इट इज़ एक्चुअली ट्रू. इसको रनर्स हाई के नाम से भी जाना जाता है। और अगर आपके आसपास कोई मैराथन में भगता है या कोई स्प्रिंट रनर है और आप उनसे ये बात पूछें तो वो आपको बताएंगे कि जब आप एक पॉइंट रीच करते हैं उसके बाद पता नहीं भगने में एक अलग ही जोश आ जाता है। रीजन बड़ा ही सिंपल सा था, भाई जब तक खाना नहीं मिले तब तक रुकना नहीं है। अगला केमिकल होता है डोपामीन। अब डोपामीन कैसा है, जब खाना मिल जाता है तो बड़ा अच्छा लगता था। अब देखो इंसान जो है वो इन्हीं केमिकल के बेसिस पे काम करता है, तो उसको एक चीज समझ में आ गई कि भैया खाना मिलने में बहुत अच्छा लगता है, और ये सेंस ऑफ फीलिंग काफी एडिक्टिंग थी। डोपामीन वही केमिकल है जो सिगरेट पीने पे, ड्रग्स लेने पे या फिर अल्कोहल कंज्यूम करने पे शरीर रिलीज करता है। तो जब इंसान को अच्छा लगने लगा ये एंडोर्फिन और डोपामीन से, तो वो खाने को गैदर करने लगा। और इससे फायदा ये हुआ कि अगर मान लो गलती से आज वो हंट पे नहीं जा पाया या फिर हंट पे आज कुछ नहीं मिला, तो उसके पास खाना रहता था। तो इंसान ने धीरे-धीरे स्टोर करने का जो कॉन्सेप्ट था उसे यूज करना शुरू कर दिया। लेकिन अब हमारी गाड़ी पहुंचती है सेल्फलेस केमिकल्स के लिए। देखो अभी तक हमने पढ़ा सेल्फिश केमिकल जिससे हम जिंदा रहे, लेकिन अगर हमारे अंदर ये सेल्फलेस केमिकल नहीं होते तो हम में और जानवरों में कोई फर्क नहीं होता। एग्जाम्पल के तौर पे मान लो आप एक बड़ा सा मीट का टुकड़ा जो है वो दो क्रोकोडाइल्स के बीच में डाल देते हो, तो सबसे पहली चीज दोनों के दोनों खाने पे झपट्टा मारते हैं। जिसको पहले मिल गया खाना उसका हुआ, और जिसको नहीं मिला वो भूखा रहेगा। ये लॉजिक इंसान पे लागू नहीं होता। इंसानों ने पहले भी और आज भी गैदरिंग के कॉन्सेप्ट पे बिलीव किया है, और अगर हमारे अंदर ये कॉन्सेप्ट नहीं होता, इंसान भी जानवरों की तरह जंगलों में ही रह रहे होते, सेंस ऑफ एक कम्युनलिज्म कुछ भी नहीं होता। अब सवाल ये है, हम ऐसा करते क्यों हैं? हम खाने को बांटते क्यों हैं?
हम ये सेल्फलेस केमिकल्स से कितने अफेक्टेड हैं? तो सबसे पहला सेल्फलेस केमिकल जो है उसको कहते हैं सेरोटोनिन। सेरोटोनिन सिंपल भाषा में होता है लीडरशिप केमिकल। कैसे समझेंगे? ऐसे समझेंगे भाई, जैसे मान लो कि आप लोग you know कहीं पे जा रहे हैं और लोग आपकी इज्जत करें, आपकी तरफ देखें, वो बाहुबली बाहुबली, तो एक, एक वो आता है ना कि अरे यार लोग मेरी इज्जत करते हैं, people think of me as a alpha. Like जब मैं फेसबुक ओपन कर रहा हूँ तो मेरी फोटोज पे लाइक्स गिर रहे हैं, ट्विटर पे फॉलोअर बढ़ रहे हैं, इंस्टाग्राम पे फॉलोअर बढ़ रहे हैं, यूट्यूब पे सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं। इसको कहते हैं सेरोटोनिन का जादू। जब लोग आपकी इज्जत कर रहे हैं और ये बात आपको पता चलती है तो आपको बड़ा अच्छा अच्छा सा लगता है। जब लोग आपकी सक्सेस को नोटिस कर रहे हैं और आपकी तारीफ कर रहे हैं तो आपको अच्छा लगता है। लेकिन अब इससे भी एक कदम और आगे है जिसको हम कहते हैं चौथा केमिकल, उसको कहते हैं हम ऑक्सीटोसिन। और ये भाई साहब जो हैं ये किंग हैं सारे के सारे केमिकल के, क्योंकि इन्हें कहते हैं the chemical of love. Chemical of love इसे इसलिए बुलाया जाता है because ये तब रिलीज होता है जब आप किसी ऐसे से मिलते हैं जो आपका दोस्त हो, या फिर किसी से आप प्यार करते हैं, या फिर किसी पे आप बहुत ज़्यादा भरोसा करते हैं, तो उस टाइम पे ऑक्सीटोसिन जो है रिलीज होता है। अब देखो डोपामीन कब रिलीज होता है? जब आपको कोई चीज़ मिल जाती है और इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन तुरंत का तुरंत रिलीज होता है। ऑक्सीटोसिन ऐसा केमिकल नहीं है। ऑक्सीटोसिन तुरंत रिलीज नहीं होता, आपको तुरंत के तुरंत अच्छा नहीं लगता, समय लगता है। इसीलिए एक अच्छी दोस्ती को फॉर्म होने में समय लगता है। एक आ, किसी के साथ you know इश्क को एक्चुअल प्यार में अगर आपको रिकॉग्नाइज करना है, समय लगता है। किसी पे भरोसा करना है, समय लगता है। एग्जैक्टली लाइक that ये ऑक्सीटोसिन ही है जब फाइनली रिलीज होता है। कहते हैं ना जो भैया चीजें समय से आती हैं वो आती बड़ी मस्त हैं। तो ऑक्सीटोसिन भले ही डोपामीन की तरह तुरंत नहीं आता, लेकिन जब आता है तो वो डोपामीन की तरह आके चले नहीं जाता। जैसे सिगरेट पीने वाले लोग सिगरेट पीते ही साथ अरे अगली सिगरेट लाओ, अगली सिगरेट लाओ, क्यों? क्योंकि डोपामीन खत्म हो रहा है। ऑक्सीटोसिन ऐसा नहीं होता। ऑक्सीटोसिन काफी लंबे समय तक आपके शरीर में रहता है और इसके कारण ऑक्सीटोसिन जो है आपके अंदर की इम्यून सिस्टम को भी बहुत इंप्रूव करता है। क्यों? क्योंकि आपका मूड अच्छा है, आप हंस ज़्यादा रहे हैं, आप खेल ज़्यादा रहे हैं, आप लोगों से बात ज़्यादा कर रहे हैं। प्रैक्टिकली लल्ला लल्ला वाला वो जो गाना है वो बैकग्राउंड में चल रहा है और आप अपनी ज़िंदगी को जी रहे हैं। केमिकल लव को सिर्फ और सिर्फ रिलेशनशिप वाले लव पे मत देखना, जो हमारे लिए एक सेंस ऑफ रिस्पेक्ट कह लीजिए, एक सेंस ऑफ अटैचमेंट, एक फीलिंग होती है ना, वो जो अपनी वाली होती है, वो ऑक्सीटोसिन होता है। बस ये बात याद रखनी है कि वो ऑक्सीटोसिन समय के साथ रिलीज होता है। अब इन केमिकल्स का हमारी जिंदगी में क्या इंपॉर्टेंस है, ये हमारे इस बुक समरी में आगे दोबारा से आने वाला है। लेकिन उसके पहले हम जानने वाले हैं एक कॉन्सेप्ट को जिसका नाम है डर किस तरीके से टीम के बीच में फैलता है, कॉर्टिसोल क्या होता है, और मोर इंपॉर्टेंटली लीडर्स होते क्यों हैं? लीडर्स के बिना सोसाइटी चल नहीं सकती क्या? जरूरी है लीडर्स का होना? क्या पता। ये सब अगले एपिसोड में आपका इंतजार रहेगा। एक बहुत ही खूबसूरत हल्की हल्की सी धूप निकली हुई थी, थोड़ा थोड़ा दोपहर का समय था। एक हिरण का झुंड काफी बड़ा सा बढ़िया बढ़िया बैठ के घास चर रहा था। ओ हो हो हो, मंच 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 की आवाजें हवा में थी। जैसे हम लोग मैगी को एंजॉय कर रहे थे, वो लोग उस हरी हरी घास की पत्तियों को ओ जो मजे लेकर एंजॉय कर रहे थे, वाह। इतने में एक आवाज आती है, क्या? बोल पता चलेगा। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं Simon Sinek की लिखी किताब Leaders Eat Last की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। हाँ जी, तो खूबसूरत खूबसूरत सा दिन है ना, घास वास चरा जा रहा है। इतने में एक आवाज आती है, तो वहां पे जो पास में एक हिरन खड़ा हुआ था वो थोड़ा सा तुरंत अपनी गर्दन को ऊपर कर देता है, इधर उधर देखता है, कोई भी दिखाई नहीं देता, दूर दूर तक दिखाई नहीं देता। वो फिर भी बड़े ध्यान से देखता है, कुछ नहीं करता। दोबारा अपनी गर्दन नीचे करता है और घास चरना शुरू करता है, लेकिन इस बार उसके कान बहुत खड़े होते हैं। उसे तुरंत दोबारा से कुछ आवाज आती है, वो ऊपर देखता है, उसे कुछ दिखाई नहीं देता, लेकिन आधे सेकंड के अंदर वो अपने शरीर को टर्न करके भागना शुरू कर देता है, शायद उससे भी कम। उसने मुड़ा और एक कदम लिया कि इतने में जितने हिरण थे सब भगना शुरू कर देते हैं। अभी उधर पे शेर बैठा था या कोई पत्ती हिली या हवा का झोंका था, किसी को नहीं पता, लेकिन पूरे के पूरे हिरण की टोली जो है वहां से भगना शुरू कर देती है। अंधाधुंध, बस भगे जा रही है, भगे जा रही है, भगे जा रही है।
इसे कहते हैं हर्ड मेंटालिटी। देखिए, माफ कीजिएगा, आप चाहे खुद को कितना ही ज्यादा यूनिक समझ लें कि सुनो मैं ये भेड़ भाड़ वाली चाल में बिलीव नहीं करता, नहीं भेड़ बकरी वाली चाल ऐसी कुछ कहते हैं, तो आप भले ही ये बात मानते हो अपने लिए, लेकिन माफ कीजिएगा आपकी जेनेटिक्स के अंदर कुछ हर्ड मेंटालिटी हमेशा से फीडेड है जो इंसानों के अंदर इनबिल्ट होती है। इनफैक्ट इंसानों के अंदर ही नहीं, इस प्लैनेट पे अगर कोई सा भी सोशल मैमल रहता है, यानी एक ऐसी स्पीशीज जो ग्रुप में रहती है, उसके अंदर ये फीलिंग बचपन से। एक एग्जाम्पल देता हूँ, मान लीजिए आप अचानक से चलते हुए जा रहे हो और बीच सड़क में कोई रुके और ऊपर आसमान में देखना शुरू कर दे। आप माफ कीजिएगा लेकिन रुक के एक बार अपनी नजर ना आसमान की तरफ लेके तो जरूर जाओगे कि ये क्या देखने के लिए वहां पे रुका। ये जो एक इंसान अचानक से अगर कुछ करे जो थोड़ा सा डिफरेंट हो नॉर्मल प्रोटोकॉल से, तो उसको डिटेक्ट कर लेना, उस हिंट को महसूस कर लेना, ये इंसानों के अंदर इनबिल्ट होता है। अब इसको मैं यहाँ पे क्यों बता रहा हूं, ये राइटर भाई साहब ये हिरण विरण को कहां से लिया है? सिंपल सी बात है, जब आप एक कंपनी में काम करते हैं और उस कंपनी में कोई तकलीफ आती है, अगर आप एक अच्छे लीडर हैं तो आप उस तकलीफ को अपने तक रखेंगे, लेकिन अगर आप उस तकलीफ को मैनेज नहीं कर पाए और वो तकलीफ आपसे आगे बढ़ गई और एक एम्प्लॉय को भी पता चली ना, वो बात का बवाल बनने में समय नहीं लगता। सिर्फ एक एम्प्लॉय का जाकर के इस बात का गॉसिप करना कि अरे सुन तो, मैं ये सुना कि ये कुछ दस एक लोगों को निकालने की बात कर रहे हैं और मेरे को ऐसा डाउट है अकाउंटेंसी वाले हैं जो सबसे पहले जाएंगे, क्योंकि उनका ये कहना है तीन लोगों का काम एक आदमी कर सकता, तीन को क्यों रखें। अब ये बात सच हो सकती है, ये बात झूठ हो सकती है, लेकिन ये बात एम्प्लॉयज के अंदर कॉर्टिसोल को रिलीज करती है। अब ये कॉर्टिसोल क्या बला है भाई? अभी हमने पढ़ा ना पिछले एपिसोड में oxytocin, the king of all chemicals, जो केमिकल ऑफ लव के नाम से जाना जाता है। कॉर्टिसोल भाई साहब एकदम उसके उल्टा समझ लो। ये एक ऐसा केमिकल होता है जो इंसान के अंदर जब रिलीज होता है तो इंसान को स्ट्रेस महसूस होता है। दरअसल कॉर्टिसोल एक तरह का अलर्ट केमिकल है, एक ऐसा केमिकल जो तुरंत प्रॉब्लम या किसी तरह की नेगेटिविटी को डिटेक्ट करता है। अब दिक्कत यह है, डिटेक्ट करने से प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम तब होती है जब एम्प्लॉयज के अंदर वो कॉर्टिसोल रिलीज हुए जा रहा है काफी लंबे समय से, और ये तब होता है जब उनका लीडर अच्छा नहीं होता। अगर एम्प्लॉयज हमेशा इस डर में ही है, डर में ही है कि कभी भी नौकरी जा सकती है, कुछ भी हो सकता है, माफ कीजिएगा लेकिन आपकी लीडरशिप पे ये एक बहुत बड़ा सवाल है। और ऑक्सीटोसिन को ये सीधे सीधे ब्लॉक करता है। और अगर आपके एम्प्लॉयज के बीच में ऑक्सीटोसिन नहीं है, इश्क मोहब्बत प्यार का बिहेवियर नहीं है, प्रॉब्लम होगी। तो इंपॉर्टेंट सवाल, भैया लीडर्स होते ही क्यों हैं? लीडर्स क्यों हैं? मतलब इनके बिना हमारी सोसाइटी नहीं चल सकती क्या? शायद। सिंपल सी बात थी। देखो पहले के टाइम पे हम लोग जो थे ना, जब खाना खाने के लिए बैठते थे तो उस टाइम पे एक लीडर का होना बहुत ज़रूरी होता था, क्योंकि वो डिसाइड करता था कि भैया सबको खाना इक्वली इक्वली मिलेगा और मतलब एक तरह का एक रूल सेट डिजाइन करता है लीडर। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है? लोग अक्सर लीडर बनना प्रेफर इसलिए करते हैं क्योंकि जब आप लीडर बनते हैं तो दूसरों के कंपैरिजन you know आप थोड़े से सुपीरियर होते हैं, लोग आपको इज्जत देते हैं, है ना, आपको फेम मिलता है, आपको अटेंशन मिलता है, लोग आपके तरफ देखकर you know एक सेंस ऑफ बाव फील करते हैं। मतलब असलियत में झुके ना झुके, लेकिन एक आंखों ही आंखों में एक रिस्पेक्ट शो करते हैं। पर प्रॉब्लम ये है कि कोई अगर आपको इतनी इज्जत दे रहा है तो बदले में आपसे क्या ले रहा है या बदले में आपसे क्या एक्सपेक्ट कर रहा है। देखो इस दुनिया में कोई भी चीज़ फ्री में नहीं होती। जब आप कॉस्ट ऑफ लीडरशिप ढूंढते हैं तो लेफ्टिनेंट जनरल जॉर्ज फ्लिन का कहना है कि उसका जो कॉस्ट होता है वो है self-interest. यानी कल की डेट में अगर आपकी कंपनी में कोई प्रॉब्लम आती है, आपकी टीम की तरफ कोई प्रॉब्लम आती है, आपको छलांग मार के अपनी टीम के सामने खड़े होना है। प्रॉब्लम सबसे पहले आपको आके टच होनी चाहिए। भाई इसीलिए तो उन्होंने आपको लीडर बनाया है। यहाँ पे ताकत की बात हमारी फिजिकल स्ट्रेंथ से नहीं हो रही है, यहाँ बात ये हो रही है कि लोगों का ये मानना था कि आप जो हैं उनसे ज़्यादा मतलब एक डेयरिंग रखते हैं, आप थोड़ा एक अल्फा स्टेटस होल्ड करते हैं। उसका मतलब सिर्फ यही है कि आप उनको प्रोटेक्ट करेंगे, आप उन्हें बचाएंगे। देखिए हम लोग टीलों से बहुत बाहर आ चुके हैं, हम लोग वो अर्ली ह्यूमन बीइंग्स वगैरह के ज़माने से बाहर आ चुके हैं, लेकिन आज भी जो at the end of the day root feeling होती है एक लीडर को लेके, वो यही है कि लीडर जो है वो हमें बचाएगा, हमें प्रोटेक्ट करेगा। क्या आप एक ऐसे लीडर हैं, या फिर आप जहां पे काम कर रहे हैं वहां पे क्या इस तरह का लीडर मौजूद है जो आपको सिक्योर्ड फील करवाता है, जो आपको उस सर्कल ऑफ सेफ्टी के अंदर महसूस करवाता है? देखो सिंपल सी बात है, अगर एक इंसान एक अच्छा लीडर बन जाता है तो उसके रिटर्न में लोग वफादारी और ईमानदारी के साथ अच्छे से लग के मेहनत करके काम करने के लिए रेडी रहते हैं। लेकिन अगर कोई इंसान अच्छा लीडर नहीं है तो माफ़ कीजिएगा, लेकिन उनके एम्प्लॉयज़ के अंदर ऑक्सीटोसिन रिलीज नहीं होगा। वो स्ट्रेस में रहेंगे, वो टेंशन में रहेंगे, वो लॉयल कहीं से कहीं तक नहीं रहेंगे और कितनी ईमानदारी से काम कर रहे हैं इसको हम बिल्कुल भी नहीं कह सकते।
तो अब हमारी बारी आती है अगले एपिसोड की, और अगले एपिसोड में हम जानेंगे कि रूल्स को तोड़ा भी जाता है। भाई रूल्स को क्यों तोड़ा जाता है? अभी हमने सुना कि लीडर का काम होता है रूल्स बनाना ताकि सोसाइटी सही से फंक्शन करे। अब आप कह रहे हैं लीडर जो है रूल तोड़ता भी है, ये क्या कॉन्सेप्ट है? वेल, अगला एपिसोड आपका इंतजार रहेगा। रूल्स, एक तो ये वर्ड सुन के मन में डिप्रेशन आ जाता है। रूल्स, रेगुलेशंस, नियम कानून हमें रोकने के लिए बनाए जाते हैं, लेकिन यार इसे बनाया इसलिए जाता है ताकि सोसाइटी या फिर कोई टीम सही तरह से फंक्शन कर सके। और अगर ये रूल्स और रेगुलेशंस नहीं हो तो हमारे पास हिस्टोरिकल एविडेंसेस हैं, इतिहास के न जाने कितने ऐसे किस्से हैं जहां पे पूरी की पूरी सोसाइटीज और कॉलोनीज क्रम्बल हो गई, टूट गई, खत्म हो गई, जस्ट because वहां पे कुछ रूल्स या तो गलत बनाए गए या फिर कुछ रूल्स को तोड़ा गया। अब ये रूल्स बनाता कौन है? लीडर बनाता है, और लीडर सबकी सुन के बनाता है। वैसे ही करके एक अच्छा लीडर वो होता है जो इस बात को ध्यान में रखे कि पूरी की पूरी टीम उन रूल्स एंड रेगुलेशन पे चले। क्यों? क्योंकि अभी-अभी हमने पिछले कुछ एपिसोड्स में ये साफ-साफ जाना कि भैया टीम में आई मेंटालिटी नहीं रख सकते। अगर एक ने भी कुछ गलत किया या फिर किसी तरह का रूल तोड़ा, उससे बाकी की टीम इफेक्ट हो सकती है। अब एक छोटा सा सवाल है इस एपिसोड को शुरू करने से पहले, अगर आपका लीडर खुद रूल तोड़े तो आप उस पर भरोसा करोगे? आप उसे अपना लीडर मानोगे? <laughs> हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं Simon Sinek की लिखी किताब Leaders Eat Last की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। जितने भी मॉडर्न एयरप्लेन्स होते हैं उनके अंदर कोलिजन अलार्म का अलर्ट लगा हुआ होता है। इसका मतलब बड़ा ही सिंपल सा है भाई, हजार फुट से लेकर के पांच मील की दूरी तक अगर कोई दूसरा प्लेन उनके पास आ चुका है तो तुरंत अलार्म बजना शुरू हो जाते हैं, एयर ट्रैफिक कंट्रोल रूम में रिपोर्ट पहुंच जाती है और तुरंत दूसरी प्लेन को बता दिया जाता है कि भैया आप पांच मील के अंदर अंदर आ रहे हैं दूसरी प्लेन के। और खासकर जब पहली वाली प्लेन को लैंडिंग करनी हो तो दूसरी प्लेन उसके पांच मील के अंदर भी नहीं रह सकती क्योंकि टकराने के चांसेस बन सकते हैं। तो ये रूल्स डिसाइडेड हैं, ये रूल्स सेट हैं। अब मेरीलैंड करके एक जगह पर एक जो रेडियो तो कंट्रोल रूम होता है ना, वहां पर एक कॉल आया एक प्लेन की तरफ से। पता चला कि उनका इंजन जो था वो मैलफंक्शन कर चुका है और उनको तुरंत के तुरंत एक लैंडिंग करवानी है। उनके जस्ट सामने एक और प्लेन थी जो उनसे कोई पांच मील की दूरी पर नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ थर्टी फोर थाउजेंड फीट की दूरी पे थी। जो वैसे सुनने में तो लगते हो अरे ये तो बहुत ही ज़्यादा बड़ी बात है, लेकिन जब आप प्लेन्स के सामने कंपेयर करते हैं तो ये डिस्टेंस कुछ भी नहीं होता।
तुरंत के तुरंत रेडियो स्टेशन को जैसे ही पता चला कि पहली प्लेन लैंड करने वाली है, तो वहाँ पर जो इंसान बैठकर उनसे बातें कर रहा था दूसरी वाली प्लेन के साथ जिसका इंजन जा चुका था, ये उसकी ड्यूटी थी कि वो दूसरी प्लेन से कहे कि नहीं, अभी एक प्लेन जो है वो ऑलरेडी लैंड करने जा रही है, आपको रुकना पड़ेगा, जब तक वो लैंड ना हो जाए तब तक आप वहाँ रनवे पे नहीं जा सकते, बात खत्म, that's as clear as possible. लेकिन उस रेडियो कंट्रोलर ने क्या किया, पहली प्लेन को तुरंत फोन लगाया और उनको ये कहा गया है, क्लियर क्लियर इंस्ट्रक्शंस मिले कि आपके पीछे एक प्लेन है जिसको एक इमरजेंसी लैंडिंग करनी है, वो आपके पाँच मील वाले रेडियस के अंदर है, आपको प्लेन को लैंड नहीं करना है, उसी स्पीड से आपको प्लेन को ऊपर उठाना है। ये रूल्स में नहीं होता। किसी भी लैंडिंग प्लेन को अगर आप तुरंत ऐसे वापस ऊपर जाने के लिए कहते हैं एंड मोमेंट पे, तो कई बार जो पायलट्स होते हैं वो पैनिक कर जाते हैं। लेकिन यहाँ पर रेडियो स्टेशन वाले बंदे ने एग्जैक्टली यही किया। पहली वाली प्लेन को उसने कहा कि वहीं के वहीं से आगे निकल जाओ, दूसरी वाली प्लेन को कहा लैंड करो, दोनों के बीच था सिर्फ थर्टी फोर थाउजेंड फीट का डिफरेंस। और एंड में ये हुआ कि उस दिन 126 यानी कि 126 लोगों की जान बची, जस्ट because एक बंदे ने वहाँ पर यह कहा कि भैया मैं रूल्स को तोड़ूँगा। जनाब ऐसा है ना कि हम जब किसी पे भरोसा करते हैं ना, तो हम उस पे भरोसा सिर्फ इसलिए नहीं करते कि वो रूल्स को फॉलो करता है, बल्कि हम उस पे भरोसा तब करते हैं कि जब हमें पता हो कि अगर कल को एक मजबूरी आई तो ये अपनी समझ रख के उस रूल्स को बगल में रखेगा और इंसानियत को सामने रखेगा। क्यों आज की डेट में हम कई सारे प्रोफेशंस के सामने मशीन नहीं ला देते? कहते हैं ना, इधर पे मशीन ला दो, उधर पे मशीन ला दो, कल की डेट में सब कुछ मशीन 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 हो जाएगा। क्यों नहीं होता ऐसे? क्योंकि मशीन को सिर्फ एक बात आती है, उसके अंदर जो रूल्स, जो कोड सेट किए गए हैं उसे फॉलो करना। लेकिन इंसान अपनी समझ से इस चीज को बदल सकता है। बस इसी भरोसे के कॉन्सेप्ट को अब हम जरा एक मिनट के लिए एक कंपनी के अंदर लेकर के आते हैं। देखो, ट्रस्ट जो होता है ना, वो एक तरह से ल्यूब्रिकेशन का काम करता है। अब जैसे कई बार क्या होती है ना कि कंपनी के अंदर ना कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं, कुछ उल जलूल बातें चल रही हैं जिसके कारण काम इफेक्ट हो रहा है। अब ये होता है यार, हर कंपनी में, हर टीम के अंदर होता है। ऐसे टाइम पे जब एक अच्छा लीडर आप लोगों के साथ होना, तो आपको उस लीडर पे एक भरोसा होता है कि नहीं यार, इसे पता है कि क्या हो रहा है यहाँ पे एंड ये एक अप्रोप्रिएट डिसीजन लेगा। हो सकता है थोड़ा रूल से ऊपर नीचे करना पड़े, शायद मेरे घर में कोई इमरजेंसी हो गई, मुझे पाँच बजे छुट्टी चाहिए, लेकिन इमरजेंसी के लिए मुझे ढाई बजे निकलना पड़ेगा, तो मेरा बॉस समझेगा इस बात को, मेरा लीडर समझेगा इस बात को।
ये जो रूल्स को थोड़ा सा तोड़ मरोड़ के जो अपने अंदर एक ट्रस्ट आता है ना, बस ये ट्रस्ट एक कंपनी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब सिंपल सी बात है कि हमारी कंपनी में कई बार एक ऐसी सिचुएशन आ जाती है जहाँ पर अगर आप एक इंसान हैं तो आप खुद को इमेजिन करो वो स्नो मोबाइल की तरह। वो नहीं होते जब वो बर्फ बड़ी पहाड़ों के, अब हमने ऊपर देखा है लोग ऐसी गाड़ियों से चलाते हैं जिन गाड़ियों में पहिए नहीं होते, लंबे लंबे स्की टाइप के लगे रहते हैं। अब उस वाली मशीन को अगर मैं रेगिस्तान में चलाने के लिए कहूँ तो ठीक है, थोड़ा थोड़ा तुम स्लाइड कर लोगे, लेकिन दिक्कत तो होगी। अब इंपॉर्टेंट ये है कि स्नो मोबाइल को स्नो में ही चलाना है, हमें ये बात पता है, लेकिन कभी-कभी हमारी जो ये कंपनी होती है ये ऐसा रेगिस्तान बन जाती है जो ये समझ ही नहीं पाती कि बाकी एम्प्लॉयज़ को एग्जैक्टली चाहिए क्या। भरोसा धीरे-धीरे ख़त्म होने लगता है। लेकिन ऐसी सिचुएशन में कंपनी आती कैसे है? इसी के साथ साथ अब हम लोग थोड़ा सा हिस्ट्री में झांकने वाले हैं और हम समझने वाले हैं कि किस तरीके से हम कहते हैं ना जनरेशनल गैप। हमारा अगला एपिसोड इसी तरह के जनरेशनल गैप के बारे में है। तो क्या है वो जनरेशनल गैप, इसको हम अगले एपिसोड में समझेंगे। आपका इंतजार रहेगा। 1980s ये एक ऐसा समय था जिसको द रोरिंग एटीज़ के नाम से भी जाना जाता है। IBM PC, MS DOS, Apple Macintosh, Microsoft Windows, इन सब का एरा माना जाता है। बिल गेट्स, स्टीव जॉब्स और न जाने कितने सारे टेक्नोलॉजिकल एंटरप्रेन्योर्स उस टाइम पे बढ़ने लगे। देखो, इंडिया हो या अमेरिका, इस समय टेक्नोलॉजी ने बहुत एडवांसमेंट करी। कंप्यूटर लोगों के घरों घरों तक धीरे धीरे लाना है, ये बिल गेट्स का एड कैंपेन बन गया। अब समय के साथ साथ हर चीज़ के लिए एक तरह की टेक्नोलॉजी आने लगी। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे पहले लोग जो थे भैया वो मोची भैया के पास जाते थे कि यार जूते पॉलिश कर दीजिए, लेकिन फिर उस टाइम पे होटलों में ऐसी मशीनें आना शुरू हो गई जिसके अंदर आप अपने वो जूते को डालिए और तुरंत वहाँ पे मशीन गोल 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 घूम के आपके जूते को पॉलिश कर देगी। अब ये सब अच्छे तरीके से भी हुआ, लेकिन इसकी प्रॉब्लम ये हो गई टेक्नोलॉजी के इस तरह आने से लोग कहीं ना कहीं लोगों से ज़्यादा कुछ नॉर्मल चीज़ों को भी यूज़ करना शुरू कर दिए जिनकी लाइफ स्पैन बहुत ही कम होती थी। जैसे फॉर एग्जांपल डिस्पोजेबल कैमरा आना शुरू हो गए, डिस्पोजेबल कॉन्टैक्ट लेंसेज आना शुरू हो गए। इनकी लाइफ स्पैन बहुत कम होती है। भाई पहले कैमरा लेते थे वो हमारे पास आज तक रखा हुआ है, ऐसे कैमराज होते थे। लेकिन इस टाइम पे वो छोटे छोटे प्लास्टिक के कैमरा आने लगे, फोटो खींचो, जैसी रील खत्म हो जाए उठा के फेंक दो, अगला खरीद लो।
ये वैसे देखने में तो कोई प्रॉब्लम नहीं लगती, लेकिन इस एटीट्यूड के कारण, इस ट्रेंड के कारण एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम धीरे धीरे हर देश में धीमे से एंटर कर रही थी, लेकिन अमेरिका में बहुत बड़े लेवल पे आने लगी। ये क्या थी? वही है हमारा आज का एपिसोड। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं Simon Sinek की लिखी किताब Leaders Eat Last की बुक समरी, यहीं पे ऑन कुकू एफएम। सुने जो मन चाहे। जिस तरह से 1980s को द रोरिंग 80s के नाम से जाना जाता है, उसी तरह से लेट 1980s और अर्ली 1990s को एक और एक नाम से जाना जाता है, the lay off era. Lay off का मतलब किसी को काम से निकालना नहीं, बल्कि काफ़ी पैमाने में, यानी कि कम से कम पाँच एम्प्लॉयज़ को, दस एम्प्लॉयज़ को, पंद्रह, बीस, कई कंपनीज में दो सौ, तीन सौ तक लोगों को फायर इकट्ठा किया जाता था। अब इसके पहले भी ले ऑफ होते थे यार, लेकिन ये तब होते थे जब एक आखिरी रिसोर्ट बचा, बस वही होता था कि कंपनी जो है उसके हालत बहुत ज़्यादा बुरे हो चुके हैं, प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा एग्जिस्ट कर रही हैं, अब और कोई ऑप्शन नहीं बचा है कि लोगों को कंपनी से निकालना ही पड़ेगा। लेकिन 1980s और 1990s के समय जो ले ऑफ होते थे वो कंपनी का आखिरी रिजॉर्ट नहीं होता था, सिर्फ और सिर्फ अपने प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए और उन लोगों को जब वो कंपनी से निकालते थे तो उसके कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस ऐसे थे जिसके कारण उनके जो अकाउंटेंसी की किताबें होती थी ना, उसके नंबर्स जो है मैच होने लग जाते थे। अब जो हमारे अकाउंट्स के जो बच्चे हैं वो ये बात समझ सकते हैं कि भैया वो L H S R H S के इक्वल होना ज़रूरी है, नहीं तो आप टैक्स फ्रॉड के अंदर आ जाते हैं। अब याद है मैंने डिस्पोजेबल कैमरास के बारे में बताया था, तो इससे क्या प्रॉब्लम होती है? इसके पहले कोई भी चीज़ डिस्पोजेबल नहीं होती थी, यानी कि हर चीज़ को काफ़ी लंबे समय तक रखा जाता था। पेन की इंक खत्म हो गई तो लीड चेंज कर लिया, लेकिन उसे यूज़ लंबे समय तक करते थे, एक अटैचमेंट होता था। इस डिस्पोजेबल एरा के कारण कहीं ना कहीं लोगों ने दूसरे लोगों को भी डिस्पोजेबल आइटम की तरह देखना शुरू कर दिया। वहीं पे जहाँ पर लोगों के साथ एक डीपर कनेक्शन होता था, अब आज की डेट में कई सारे पैमानों में लोगों को हायर कर लिया जाता था, जब उनका काम खत्म हो जाता था तो उनको चुपचाप फायर कर देते थे। कंपनी के अंदर लॉयल्टी नाम की चीज़ पूरी तरह से ख़त्म होने लगी, क्योंकि भैया कौन ही लॉयल रहेगा। अगर आज की डेट में मुझे पता चले कि भैया कंपनी का जब मन करे दस लोगों को निकाल सकते हैं, तो मैं तो हमेशा इस डर में जीऊंगा ना कि उन दस लोगों में कभी मेरा नाम ना आ जाए।
एक तरफ नौकरी जाने का डर और दूसरी तरफ बहुत ज़्यादा पैमाने पे चीज़ें जो थी वो बनना शुरू हो गई। अलग अलग तरह की चीज़ें आने लगी। पहले के टाइम पे भाई खाना खाने के लिए जाओ तो कुछ ऑप्शंस होते थे, लेकिन आज की डेट में ऑप्शंस बढ़ने लगे, सामान जो थी वो बढ़ने लगे, कपड़ों के वैरायटीज़ बढ़ने लगे, लेकिन उनकी जो लाइफ टाइम यानी लाइफ स्पैन जो होती थी वो कम हो जाती थी। इसलिए एक लाइन है ना यार, पुरानी चीज़ों की क्वालिटी क्या क्वालिटी होती है, ये बात एक्चुअली में सच है। धीरे धीरे कंपनीज ने ये नोटिस करना शुरू कर दिया कि अगर हमने ये टेबल बनाया और ये टेबल उनके साथ पचास साल तक जिंदा रह गया तो हमारी कंपनी से दूसरा टेबल कौन खरीदेगा। तो लोगों ने धीरे धीरे क्वालिटी को कम करना शुरू कर दिया, प्रोडक्शन वैल्यूज इंक्रीज हो गई, इनफैक्ट लोगों की सैलरियां भी काफ़ी अच्छे से बढ़ने लगी। लेकिन इसके साथ एक छोटी सी प्रॉब्लम आई। हम यहाँ पर इस प्रॉब्लम को समझने के लिए चलते हैं बेदुइन ट्राइब की तरफ, जो मंगोलिया की एक बंजारा सी फैमिली होती है ना, जो इधर उधर बस ट्रैवल करती रहती है अपनी भेड़ बकरियों के साथ। एक ऐसी छोटी सी फैमिली है इन लोगों की। बहुत खुश रहते हैं ये लोग आपस में, लेकिन इनकी खुशी की जो सबसे बड़ी वजह है उसे कहते हैं ये लोग आपस में हर चीज़ को बांट कर जीते हैं। शेयरिंग का नेचर बहुत ज़्यादा है। अब वैसे देखा जाए तो जब आपके पास चीज़ें बहुत ज़्यादा हों तो आप ज़्यादा चीज़ें बांट सकते हैं लोगों के साथ, लेकिन रियलिटी ये है कि आपके पास जितनी ज़्यादा चीज़ें होने लगती हैं, आपकी दीवारें उतनी ज़्यादा ऊंची होने लगती हैं। एंड ये फैक्ट है, ये हर कंपनी के साथ, हर इंसान के साथ बार बार हुआ एक रियलिटी है कि जैसे ही वो इंसान ज़्यादा अमीर बनने लगता है तो उसके मन में एक थॉट प्रोसेस आ जाता है कि मुझे ये चीज़ें मैंने कमाई है, मेरी चीज़ें हैं, मेरे को अपने पास रखनी है, और वो उसे दूसरों को देने से पीछे हटने लगता है। अब इस ट्रेंड के लिए हम लोग किसी एक सीईओ को या फिर किसी एक कंपनी को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते। मतलब यहाँ पे कोई कॉमिक बुक का विलन नहीं है कि ओ my God उसने स्पाइडरमैन को घेर लिया है और अब वो इस दुनिया को ख़त्म कर देगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। एक नॉर्मल ट्रेंड है, एक नॉर्मल कम्युनल तरीके से हमारी जो साइकोलॉजी और जो थिंकिंग प्रोसेस है वो चेंज हुई है, और ये एक प्रॉब्लम है, ये एक फैक्ट है। अब पिछले एपिसोड और इस एपिसोड में हमने प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कस किया। ये दो ऐसे बड़े प्रॉब्लम्स हैं जिनके सोल्यूशन हम लोग आने वाले जितने एपिसोड्स हैं उनमें समझने वाले हैं, और स्पेशली हमारे अगले एपिसोड में हम जानने वाले हैं कि किस तरह से ये जो ले ऑफ का कॉन्सेप्ट आया था, लोगों को नौकरियों से निकालने की वजह क्या थी, क्यों अचानक से वो लोग जो पहले एक फैमिली की तरह रहा करते थे अब किसी की नौकरी ख़त्म करके उसकी पूरी फैमिली बर्बाद हो जाएगी, इस बात का डर नहीं लगता था उन्हें, या फिर इस बात का गिल्टी कॉन्शियस नहीं होता था किसी बॉस को। कहाँ से आने लगा ये एटीट्यूड और क्यों आने लगा ये एटीट्यूड, ये हमारे अगले एपिसोड की कहानी है, तो आपका इंतज़ार रहेगा।
वर्ल्ड वॉर टू खत्म होने के स्टेजेस तक आ चुका था। अलग अलग देशों ने आपस में आकर के पीस ट्रीटीज जो थी वो साइन कर दी थी कि भैया हम लड़ाई नहीं करेंगे। अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस बनी कि भाई दोबारा कभी अब इस तरह से मासूमों की जान ना जाए और देश आपस में बेमतलब ना लड़े। ये सभी के बीच में एक बहुत घिनौना काम हुआ था, जिसे कहा जाता है the Nazi movement. Nazi movement एक ऐसा समय था जब जर्मनी के अंदर जो ज्यूज थे उनको अलग अलग बहुत ही ज़्यादा ब्रूटल और बड़े इनह्यूमेन तरीकों से मारा गया था, सिर्फ इसलिए कि वो ज्यू थे, कि उनकी जो रेस थी वो ज्यू थी। That's it, और कोई वजह नहीं थी। जस्ट because वो जर्मन नहीं थे, वो ज्यू थे, वो इम्प्योर ब्लड थे, उन्हें मार दिया गया। अब इस बीच में एडोल्फ हिटलर, हेनरिच हिमलर और जोसेफ गोबेल, जिन्होंने ये नाजी मूवमेंट की पूरी की पूरी बारीकी से देख रेख करी थी, बनाया था, ये तो बच के निकल गए क्योंकि इन्होंने सुसाइड कमिट कर लिया था। लेकिन जब इतने सारे ज्यूज की हत्या की गई तो वो ये तीन ने तो अकेले मिलके नहीं किया होगा। इसके पीछे पूरी की पूरी नाजी की आर्मी होती थी, जिसे वैसे तो जर्मन आर्मी कहा जाता था, लेकिन वो जर्मन आर्मी नहीं बल्कि वो सिर्फ और सिर्फ ढूंढ ढूंढ कर इन ज्यूज को मारने के लिए काफ़ी अलग अलग तरीके से बनाया गया था। अब इनके साथ साथ ये जो आर्मी थी ये तो भग भग के निकल गए वहां से, क्योंकि अब दूसरे देश आते इस तरह की घटिया हरकत क्यों करी तुम लोगों ने पूछने के लिए। तो ऐसे ही में एक बंदे को पकड़ा पंद्रह साल बाद, उसका नाम ईशमैन करके था। अब ईशमैन को जब फाइनली पकड़ा तो 1960 में उससे एक सवाल पूछा गया कि भाई इस तरह की जब तुमने बोला गया कि तुम मार दो जाके लोगों से, तुम लोग को शर्म नहीं आई, तुम्हें घिन नहीं आई इस तरह का काम करते टाइम? हाँ? तो इसके रिटर्न में जब अपनी जान की भीख मांग रहा था वो, तो उसने एक बात कही कि माफ करना, we had no choice, हमारे पास कोई और चॉइस नहीं था, हम तो बस ऑर्डर्स जो हमें मिल रहे थे हम उसे फॉलो कर रहे थे, प्लीज हमें मत मारिए। हमें जो ऑर्डर्स मिल रहे थे हम उसे फॉलो कर रहे थे, हमारे पास कोई चॉइस नहीं थी। इंटरेस्टिंग, क्योंकि ये रूल होता है किसी भी देश की मिलिट्री का कि भैया जब आपको सुपीरियर से ऑर्डर मिले तो आपको उसे फॉलो करना है, आप उस ऑर्डर को डिसोबे नहीं कर सकते। अगर किया तो उसको एक्चुअली में क्रिमिनल एक्ट के अंदर कंसिडर किया जाता है और उसके बाद फिर जब एक बार लड़ाई खत्म हो जाए तो फिर आपकी खैरियत ली जाती है। तो इसको जब ऑर्डर मिले उसने तो फॉलो किया, तो ये आदमी गलत थोड़ी हुआ। एक ऐसा आदमी जिसने न जाने कितने मासूमों की जान ली, ये गलत थोड़ी था, ये तो बस ऑर्डर्स फॉलो कर रहा था। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं Simon Sinek की लिखी किताब Leaders Eat Last की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे।
इस आदमी ने क्या वाकई में उन ज्यूस को मारा होगा बेरहमी के साथ? ये तो हम नहीं जानते। लेकिन सवाल अब ये है कि भैया ऐसे जो लोगों को इकट्ठा किया गया, मारा गया, लोगों का दिल नहीं दहला। और इस बात को अगर आपको ध्यान से समझना है तो एक फैक्ट है, उस टाइम पे जब ज्यूस को मारा जा रहा था तो हर ज्यू को गोलियों से नहीं मार रहे थे, ना ही उनकी गर्दनें काट काट के मार रहे थे। कुछ लोगों को ऐसे मारा गया, लेकिन मेजॉरिटीज को गैस चेंबर के अंदर डाल के मार दिया, उनके खानों में जहर डाल करके मार दिया। क्यों? क्यों इतनी मेहनत करने गए? अगर चाहे तो मिलिट्री वालों को बहुत डायरेक्टली डायरेक्टली बोल देते कि जाओ जाके सबकी गर्दनें काट दो, मार देते, सबको गोलियां मार दो, मार देते। तो फिर ऐसे क्यों मारने के लिए नहीं कहा? क्या वजह थी कि किसी गैस चेंबर की दीवारों के अंदर कभी किसी को मार रहे हैं, कभी किसी को खाने में जहर दे के मार रहे हैं? कभी सोचा है? एक सिंपल सी वजह है इसके पीछे, क्योंकि जब वो लोग ऐसे करते थे तो जो ये सोल्जर्स होते थे जो जहर मिला रहे हैं या फिर वो गैस चेंबर का बटन को ऑन कर रहे हैं, उन लोगों को ना कभी अगला इंसान तड़पता हुआ दिखाई नहीं देता था, कभी दर्द की कराहें भरता हुआ दिखाई नहीं देता था। सिर्फ एक बटन दबा दिया, कुछ लोग मर गए, बात खत्म। विजुअल एस्पेक्ट किसी भी तरह के कनेक्शन या किसी भी तरह की अटैचमेंट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। भैया अगर आप देख ही नहीं सकते अगले इंसान को तो आप उसके साथ एक अटैचमेंट कैसे क्रिएट करेंगे? अब यहाँ पे कुछ लोग कहेंगे भाई तो जो लोग अंधे होते हैं वो क्या किसी के साथ आ, कोई अटैचमेंट क्रिएट नहीं करते? बिल्कुल, पर वो कैसे करते हैं? किसी को टच करके, उसे महसूस करके। एक फिजिकल एस्पेक्ट हमेशा रियल होता है। आप स्क्रीन के सामने बैठकर किसी से बात कर रहे हैं और आप एक्चुअल में रियल लाइफ में किसी से बात कर रहे हैं, इसमें बहुत फर्क होता है। एक कंपनी इतनी आसानी से लोगों को इसलिए निकालने लग जाती है जब वो कंपनी बहुत ज़्यादा बड़ी होने लग जाती है, जब लीडर को बंदा दिखाई दे ही नहीं रहा जिसे वो फायर कर रहा है, तो उसे पता ही नहीं है वो कौन है। उसकी भी एक छोटी सी फैमिली है, उसके सर पे लोन्स है, वो ईएमआई भर रहा है, उसके बच्चों की एजुकेशन डिपेंड करती है उसकी सैलरी पे, किसे फर्क पड़ता है? क्योंकि वो उसे देख नहीं रहा। क्या वही सीईओ, क्या वही मैनेजर अपने किसी ऐसे एम्प्लॉय को फायर करेगा जिसकी पर्सनल जिंदगी के बारे में उसे पता है? मतलब एक तरफ आपको पता है कि भैया इस इंसान के जो पापा हैं वो डायबिटीज़ के पेशेंट है और इस इस टाइप की मेडिसिन इसको लगती है, महीने का चालीस हज़ार का खर्चा है इस इंसान का, आप उसे जॉब से उतनी आसानी से निकाल दोगे? मैं ये नहीं कह रहा कि अगर वो काम सही से नहीं कर रहा तो आप निकालोगे या नहीं निकालोगे, लेकिन क्या आप अपने प्रॉफिट को बचाने के लिए किसी का घर उजाड़ोगे?
ये होती है importance of physical and visual aspect. आप अगर अपने लोगों से दूर हो जाएंगे तो आपको नहीं पता चलेगा कि उनकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है और आपके आपस में कोई अटैचमेंट नहीं होगी। आप अपने स्पीचेस में कह सकते हैं guys we are a family, लेकिन क्या वाकई में आप फैमिली हैं? जब आपको पता ही नहीं है कि उसकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है तो आप कैसे फैमिली हैं? अब इसका जो उल्टा होता है वो भी बिल्कुल सही है। अगर एम्प्लॉय अपने बॉस को देख ही नहीं रहा, भैया आ जाते हैं, कॉफ़ी पी रहे होते हैं, किसी आईपैड में या फाइल को देख रहे होते हैं, लिफ्ट के अंदर चढ़ते हैं, अपने ऑफिस में चले जाते हैं। इसमें अटैचमेंट कहाँ से बना? तो वो एम्प्लॉय जब कल की डेट में उसे पता है कि यार अगर मैं ये इस तरीके से कर दूँ तो प्रेजेंटेशन और अच्छी हो सकती है, अगर मैं यहाँ से ये इनका कंपनी का लैपटॉप जो है रिकॉर्ड में एंटर्ड नहीं है, इसको मैं चुरा लेता हूँ। इस टाइप की जो मेंटालिटी होती है ना, ये तब आती है जब आपको फ़र्क ही नहीं पड़ता कि कौन है ये। किसी ने अपनी खून पसीने की मेहनत लगा के इस कंपनी को खड़ा किया है, उसी कंपनी की जो दीवार है वहां पर जाके हम गोदागादी करके आ जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमें कोई अटैचमेंट नहीं है उस इंसान से, उस कंपनी से। अगर वो अटैचमेंट आपको क्रिएट करनी है तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप इस तरीके से ना अपने लोगों से दूर हो, और अगर आप एक एम्प्लॉई हैं तो आप अपने लीडर से दूर ना हो। अगर आपस में वो बॉन्ड बना रहता है और वो सर्कल छोटा रहता है तो अक्सर एक दूसरे की प्रॉब्लम समझना और एक दूसरे की लाइफ समझने के कारण ना एक ऐसा अटैचमेंट क्रिएट होता है जिससे फाइनली वो कंपनी सिर्फ पेन पेपर पे नहीं बल्कि रियल लाइफ में एक फैमिली सी बनने लगती है। अब हमारे अगले एपिसोड में आपको पता चलेगा कि भैया सोशल मोरालिटी क्या होती है, इस वर्ड का मतलब क्या होता है और क्या वाकई में ये किसी कंपनी के लिए इंपॉर्टेंट होती है। वेल, अगला एपिसोड आपका इंतजार रहेगा। साल 2009 में The New York Times और वहाँ की जितनी भी मेजर न्यूज़ आउटलेट्स थी अमेरिका की, उन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत डेविस्टेटिंग न्यूज़ को प्रिंट किया। ये न्यूज़ थी सैल्मोनेला करके एक वायरस था उस टाइम पे जो बहुत बुरी तरह से आउटब्रेक हो गया था। इसके चलते करीबन 9 लोगों की जान गई थी और 700 से ऊपर लोग जो थे वो बीमार पड़ गए थे। अब इसके बारे में या ये किस तरीके से फैला, दरअसल बात ये थी कि जो पीनट मैन्युफैक्चरिंग की एक कंपनी थी जहां पर ये पीनट बटर क्रिएट होता था, वहां की किसी कंपनी में कुछ डिफेक्ट पाया गया था और उस कंपनी से खरीदने वाले और भी बहुत सारी कंपनीज थी, कई सारी बड़ी-बड़ी एजेंसीज थी। तो वो सारी कंपनीज ने भी उन्हीं के पीनट बटर को लेकर के अपना प्रोडक्ट तैयार किया था। तो यानी कि जब फैक्ट्री में प्रॉब्लम है, इसका मतलब है कि बाकी जितने लोगों ने उनसे खरीदा सबके तकलीफ।
तो उन सब का अमेरिकन हिस्ट्री में सबसे बड़ा फूड रिकॉल जिसे बोलते हैं, फूड रिकॉल यानी कि खाना बन के रेडी होके स्टोर्स में जा चुका है, लेकिन वहां से वापस मंगवाया जाता है क्योंकि खाने में कुछ गड़बड़ी है, ये किया गया था। लेकिन इसके चलने के बावजूद और लोगों की मौतों के बावजूद ऐसे और भी कई मौतें हुई जो वैसे स्टैटिस्टिक्स में लिखी नहीं गई, लेकिन ये हुआ। अब एक सवाल उठता है कि जब पता चला कि इस तरह से प्रॉब्लम थी उस पीनट बटर में, तो क्या जितने एक्शंस लिए जाने चाहिए थे उस कम्युनिटी को जो पीसीए के नाम से जानी जाती है, जिनका काम था उस प्रोडक्शन को रोकना, क्या उनके पास जितना बन सकता था उतना उन्होंने किया था? नहीं। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं Simon Sinek की लिखी किताब Leaders Eat Last की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। पीसीए, इसका फुल फॉर्म था पीनट कॉर्पोरेशन ऑफ अमेरिका। इसी के अंडर में था ये जितना पीनट का बनना, रेगुलेशन सही तरीके से बन रहा है नहीं बन रहा है। तो इसके जो प्रेसिडेंट थे उस टाइम के, जिनका नाम था स्टीवर्ट पारल, उन्होंने एक लेटर लिखा था अपने जितने भी प्लांट के अलग-अलग मैनेजर्स थे ना, उन सभी को कि भैया सुनो, ये जो फलाना फलाना बीमारी हो रही है जिसके चक्कर में तुम लोग खाना वापस मंगवा रहे हो, ये बहुत ज़्यादा महंगा पड़ रहा है, कंपनी को लॉस उठाना पड़ेगा। ये बात उस लेटर में मेंशन थी। और ये कहा जाता है कि पीसीए के प्रेसिडेंट के कारण वहाँ पे कई सारे लोगों को ये एक तरह का हिंट दिया गया था कि भैया अपनी आंखें थोड़ी सी फेर लेना, तो जा रहा है उसको जाने दो क्योंकि भैया बहुत नुकसान हो रहा है। नुकसान हो रहा है। उन्होंने अपने नुकसान को बचाने के लिए न जाने कितने मासूमों की जान ले ली, कितने सारे लोग तो न जाने आज तक वो पीनट के कारण जो रिएक्शन कॉज हुआ उससे आज भी पीड़ित हैं। अब इंपॉर्टेंट बात यह है, ये बात हम लोग क्यों डिस्कस कर रहे हैं? ऐसी करके दो एपिसोड पहले, एक एपिसोड पहले हम बात कर रहे थे कि भैया वो हिटलर के टाइम पे वो सबको इकट्ठा करके गैस चैम्बर में जलाया जा रहा है। इस वाले एपिसोड का भी एक गहरा मतलब है। अभी तक हमने जाना कि भैया विजुअल इंपॉर्टेंस कितनी होती है, फिजिकली किसी से जाकर मिलना, उनसे बातें करना, उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में जानना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उसी तरीके से हमेशा नंबर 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 इनकी बातें नहीं करनी चाहिए। देखो यार, माना आप एक कंपनी को चला रहे हो, आप एक टीम को रन कर रहे हो, आपको प्रॉफिट्स का ध्यान रखना पड़ता है, लेकिन जैसे ही आप इंसानों को इंसानों की तरह ट्रीट करना बंद कर देते हो और एक नंबर बना देते हो, सारा का सारा गड़बड़ वहां से शुरू होता है। अब गड़बड़ क्यों शुरू होता है उसको बड़े ध्यान से समझना।
एक कॉन्सेप्ट होता है, इसे कहते हैं सोशल मोरालिटी। बहुत ही सिंपल सा मतलब है, मोरालिटी यानी कि जो मॉरल वैल्यूज आपके अंदर होनी चाहिए। सोशल जब आप तरीके से रहते हैं तो एक सोसाइटी के अंदर, देखिए अगर आप एक सोसाइटी के अंदर रह रहे हैं इसका मतलब आप कई लोगों के साथ रह रहे हैं, आप किसी को जानते होंगे, आप नहीं जानते होंगे, लेकिन जस्ट because आप किसी को नहीं जानते उसका ये मतलब नहीं है कि आप उसकी ज़िंदगी में कुछ ख़राब कर दें। देखिए लॉ वगैरह से आप ज़रूर बच जाएंगे, आपको आता होगा, आपकी लॉयर की टीम अच्छी होगी, बड़ी स्ट्रांग लीगल टीम होगी, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब हम एक लीडरशिप की किताब में इस बारे में क्यों बात कर रहे हैं? देखो भाई, अगर आप अपने कस्टमर्स को या फिर अगर आप बाहर के लोगों को ऐसे रत्ती कौड़ी के भाव में ट्रीट करोगे ना, तो ये बात आपकी कंपनी के लोग भी देखते हैं। और सीधी सीधी सी बात है, अब उनके आप कोई चाचा मामा ताऊ फूफा तो बने बैठे नहीं हो, तो उनके अंदर भी ये वाली मेंटालिटी आती है कि जिस तरीके से हमारे कंपनी के जो लीडर हैं उनको तो सिर्फ पैसों से मतलब है, उनको तो सिर्फ नंबर से मतलब है, तो कल की डेट में यही हरकत मेरे साथ भी तो हो सकती है। अब आप कहोगे कि यार मैं तो अपनी कंपनी को बचाने की कोशिश कर रहा था, अपनी कंपनी के प्रॉफिट संभाल रहा था, लेकिन जब आप इस तरह से काम करते हो तो जाने अनजाने में आप अपने कंपनी, आप अपनी टीम के लोगों को ये भी बताते हो कि आपके लिए पैसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इस एटीट्यूड के आते ही साथ आपकी कंपनी के लोग आपसे पहले ये चीज़ देखेंगे कि भैया हमारे किसी डिसीजन से अगर इसके पैसे डूब गए तो ये तो हमें डुबा देगा। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपकी टीम, आपकी कंपनी के अंदर सिर्फ और सिर्फ आपके एम्प्लॉयज़ नहीं बल्कि आपके कस्टमर्स के लिए भी एक सॉफ्ट हार्टेडनेस होना चाहिए। अगर थोड़ा सा नुकसान झेलना पड़ रहा है झेल लो, लेकिन उस नुकसान के बदले अपनी इंसानियत को बेचने की बेवकूफ़ी कभी मत करना। क्योंकि जैसे ही आप नंबर्स का गेम खेलने लगते हो ना कि भैया लॉ के हिसाब से तो हमने कोई गलती नहीं करी, तब गड़बड़ शुरू होती है। टाइटैनिक की जो मूवी आप लोगों ने देखी होगी तो वो जो शिप थी ना टाइटैनिक, उसके साथ भी कुछ ऐसे ही पंगे हुए थे। उस समय की सबसे लार्जेस्ट शिप कही जाती थी उसे, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ लार्ज नहीं बल्कि ओवर एक्स्ट्रा लार्ज था। और उतनी बड़ी शिप के अंदर कितने लाइफ बोट्स होने चाहिए उसके ऊपर कोई नियम कानून नहीं था। तो वो जो सबसे बड़ी जो बोट थी उस टाइम की, उससे तीन से चार से पाँच से छः गुना ज़्यादा बड़ी थी। तो जो सबसे बड़ी बोट थी उसके अंदर कहा था कि इतने लाइफ बोट रख लेना। टाइटैनिक कहा ठीक है, रूल्स के हिसाब से हमें इतने रखने हैं, हम इतने ही रखेंगे। जबकि उन्हें साफ पता था कि उस बोट के अंदर जितने लोग जा रहे हैं उसके हिसाब से लाइफ बोट्स उनके पास नहीं थे। लेकिन लाइफ बोट क्यों नहीं रखे? ताकि और जगह बन जाए, और लोगों को हम अपने शिप में लाएं, और लोग शिप में आएंगे, और टिकट्स बिकेंगी, और ज़्यादा प्रॉफिट होगा। एंड में क्या हुआ? आइसबर्ग से टकराए, लाइफ जैकेट नहीं थी, न जाने कितने मासूमों की जान गई।
तो नंबर्स को आप किसी की ज़िंदगी से या नंबर्स को किसी इंसान से प्लीज़ ना तोलें। इंसान की ज़िंदगी की कीमत या इंसान के समय की कीमत, माफ़ कीजिएगा, लेकिन आपके नंबर से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। अब हमारा जो अगला एपिसोड है उसमें हम ये जानने वाले हैं कि भैया अगर हमें कंपनी चलानी है तो हमें नंबर्स का ध्यान तो रखना पड़ेगा, उसी के साथ में हमें सोशल मोरालिटी भी रखनी है, तो इसको करने का तरीका क्या होता है, अगले एपिसोड में आपका इंतजार रहेगा। एक इंसान की जब मौत होती है तो वो एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी होती है, लेकिन जब लाखों लोगों की मौत होती है तो वो एक स्टैटिस्टिक होता है। इतनी ज्यादा क्रूअल बात मैंने पूरी लाइफ में शायद ही सुनी हो। और इसको जिन्होंने कहा वो कौन थे भैया? जोसेफ स्टालिन। मतलब दुनिया के जो सबसे ज्यादा हार्डकोर डिक्टेटर्स में से अगर किसी का नाम लिया जाए तो ये उन लोगों में से एक है। लेकिन अनफॉर्चुनेट बात यह है कि उनकी कही हुई ये लाइन 101% एक्यूरेट है। एग्जाम्पल लेते हैं भाई, अभी रिसेंट में सीरिया में कुछ सालों पहले एक ऐसी ट्रेजेडी हुई जिसमें वहाँ के कोई तो लीडर वीडर थे, उनके बच्चा लीडर बन गया, कोई दूसरा ऑपोजिशन था, उन्होंने लड़ाई कर ली, कुछ तो भी हुआ। लेकिन इसके चलते कुछ लोगों ने एक ग्रुप बनाया जो ग्रुप आगे जाकर के और बड़ी हो गई और बड़ी हो गई, और उन लोगों ने इस बात के अगेंस्ट प्रोटेस्ट किया। फाइनली कुछ तो लड़ाई वड़ाई हुई और करीबन एक लाख लोग जो थे उनको गन पॉइंट पे रख के, मतलब गोलियाँ चलवा चलवा के किसी को कहीं मार दिया, लोग भगते हुए जा रहे हैं उन्हें मारा, ऐसे करते कराते एक लाख लोग जो थे वो मारे गए। और कहते हैं कि भाई नंबर इससे भी ज़्यादा है, लेकिन जितने लोगों का पता चला वो एक लाख थे। कितना बुरा हुआ ना। एक और एक कहानी सुनिए। एक लड़की थी करीबन अठारह उन्नीस साल की, बीस साल की, सड़क क्रॉस कर रही थी। इतने में एक दूसरी लड़की जो कि 16 साल की, 17 साल की उम्र की थी, उसके पास लाइसेंस नहीं था, कुछ नहीं था, और शायद अल्कोहल के इन्फ्लुएंस में भी थी। उसने उस लड़की को अपनी गाड़ी से टक्कर मारा और वो लड़की जो था उसका दाहिना पैर जो था बहुत बुरी तरीके से इंजर्ड हुआ। इंटरनल ब्लीडिंग हुई, ब्लीडिंग बाहर की तरफ भी हुई, बड़े बुरे हाल थे। एक आदमी वहाँ से कैमी नाम का पास कर रहा था, तो उसने देखा भाई वो लड़की नीचे गिरी हुई है, तुरंत वो गया, उसने जाके उसकी मदद करी, उसे उठाया, सीपीआर देने की कोशिश करी, पल्स थी लेकिन बहुत ज़्यादा हल्की सी थी। एंबुलेंस को बुलाया गया और फाइनली उसे हॉस्पिटल में एडमिट किया गया। तीन एक दिन बाद अपने काम को ख़त्म करके कैमी जो था वो उस हॉस्पिटल पहुंचा जहाँ पे उसने एडमिट करवाया था। वहाँ जाके उसे पता चला कि वो लड़की जो थी वो अब नहीं रही।
अब जरा ये सोच के देखो, ये दोनों इंसिडेंसेस में आपको ज़्यादा बुरा कहाँ पे लगा? वहाँ पे जहाँ पे एक लाख लोगों की मौत हुई या फिर वहाँ पे जहाँ उस लड़की की मौत हुई? इसके पीछे एक बहुत ही सिंपल सा रीज़न है। इसके पीछे कि आपको वो एक लड़की की मौत ज़्यादा ट्रैजिक क्यों लगी, इसके पीछे एक सिंपल सा रीज़न है, और वो ये है कि हम जब एक इंसान की बात करते हैं, उसकी कहानी की बात करते हैं, तो हम उससे अटैच हो जाते हैं। लेकिन जैसे ही लोग नंबर्स में कन्वर्ट होने लगते हैं, प्रॉब्लम क्रिएट होती है। अब जब एक कंपनी शुरू होती है तो यार उसमें तीन चार लोग होते हैं। कोई पूछता है कि भैया तुम्हारी टीम में कितने लोग हैं? अरे मैं हूँ, महेश है, फिर क्रिस्टोफर जो है वो डेटा एनालिसिस जो है वो संभाल लेता है। ऐसे करके हम लोग लोगों के नाम गिना गिना के नंबर्स करवाते हैं, क्योंकि लोग ही इतने कम हैं। लेकिन आगे जाते जाते अब well we are a team of twenty people, we are a team of fifty people, we are a team of hundred people, we are a team of five hundred people. Suddenly एक नंबर बन जाता है। इंडिविजुअलिज्म कहीं ना कहीं खत्म होने लग जाती है, क्योंकि आप एक एक इंसान का नाम थोड़ी लेते फिरोगे। लेकिन यहाँ पे सवाल ये उठता है कि अगर आप इस तरीके से आगे बढ़ने लगे तो क्या ये तरीका सही है? क्योंकि नंबर्स की बात तो देखो एवेंचुअली आनी है। तो यहाँ पे किस तरीके से हम ये नंबर और इंसानियत को साथ में बैलेंस करके चलें? तो इसके पीछे हमारे जो राइटर भाई साहब हैं उन्होंने पाँच रूल्स रखे हैं जिसको हम बड़ी सिंपल भाषा में समझेंगे। रूल नंबर वन, साइमन भाई साहब कहते हैं keep it real, bring people together. देखो यार, आप कितनी ही वर्चुअल मीटिंग्स क्यों ना कर लो, आप कितने ही ऑनलाइन फलाना फलाना चीज़ें क्यों ना कर लो, जब तक आपकी टीम के लोग आपस में मिलते नहीं हैं, एक दूसरे से रियल में बात नहीं करते, तब तक असल बात नहीं बनती। Rule number two, keep it manageable. और यहाँ पर हम जानते हैं ओबे डुनार के नंबर के बारे में। ओबे डुनार भाई साहब ने एक एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किया था जिसके अंदर उन्हें पता चला कि एक आदमी ज़्यादा से ज़्यादा ऑन एन एवरेज डेढ़ सौ लोगों को साथ में मैनेज कर सकता है। कुछ लोग डेढ़ सौ से ज़्यादा लोग मैनेज कर सकते हैं, कुछ लोग डेढ़ सौ से थोड़े कम, लेकिन एवरेज में डेढ़ सौ वाज that perfect number, यानी कि वन फिफ्टी पीपल। एक आदमी 150 लोगों को सही तरीके से मैनेज कर सकता है, यानी कि उनकी इंडिविजुअल लाइफ क्या है, नाम से उन लोगों को याद रखना, ये सब कर सकता है। तो आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि अगर आपकी टीम बड़ी होती जा रही है तो भैया आप उस बड़ी सी एक हज़ार लोगों की जो टीम है उसको ऐसे डेढ़ सौ, डेढ़ सौ या फिर हंड्रेड, हंड्रेड, हंड्रेड करके ना आप उसको डिवाइड कर दो, छोटी छोटी टीम्स में कन्वर्ट कर दो, क्योंकि हर टीम ना एक फैमिली जब बनती है ना तब ज़्यादा इफेक्टिव होती है। रूल नंबर थ्री, यहाँ पर हमारे जो राइटर भाई साहब हैं वो कहते हैं meet the people that you help. इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट के बारे में बताया जहाँ पर लोगों को एक डोनेशन कैंपेन में रन किया कि भैया आप अगर यहाँ पे पैसे देते हैं तो फलाना फलाना की मदद हो जाएगी। उस डोनेशन कैंपेन को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए वो उन बच्चों की जिनकी एजुकेशन पे लोग एक्चुअली में पैसे लगा रहे थे, उन बच्चों को वहाँ पे बुलाया गया और जब बच्चे उनके खुद सामने खड़े हुए थे और उन्हें पता चला कि हमारे पैसे देने से ये बच्चा जो है एक्चुअली में इसकी एजुकेशन कंप्लीट होगी, ये बच्चे के साथ ये अच्छा हो जाएगा, इसको एजुकेशन मिल सकती है, इसको एक प्रॉपर रहने का ठिकाना मिल सकता है, सडनली लोगों ने ज़्यादा डोनेट करना शुरू कर दिया। और ये फैक्ट है, जब आप अपनी आँखों से किसी चीज़ को देखते हो, मैंने अभी-अभी हमने पिछले एपिसोड्स में सीखा, विजुअल और फिजिकल का इम्पोर्टेंस बहुत होता है। तो आप अगर कभी किसी की मदद करना चाहते हैं तो आप प्लीज़ पहले जाके उससे मिलें, शायद आपको उसकी जो उस सिचुएशन की सीरियसनेस है वो ज़्यादा समझ में आएगी। इसके बाद हमारा जो अगला रूल है वो है give people time, not just money. देखो भैया, लोगों को आप बोनस के रूप में पैसे दे सकते हो, Christmas bonus, Diwali bonus, Holi bonus, लेकिन at the end of the day अगर सिर्फ बात पैसों की ही हो रही है ना, तो आपके एम्प्लॉयज ना थोड़ा सा पीछे हटने लग जाएँगे विथ टाइम। क्यों ऐसा कह रहा हूं मैं? दरअसल इस बारे में मैंने बहुत डीपली एक किताब जो थी leadership wisdom by Robin Sharma, उसमें हम लोगों ने डिस्कशन किया है। रूल बड़ा ही सिंपल सा है, पैसा एक लिमिट तक ही आपको मोटिवेट करेगा, उसके बाद किसी इंसान के साथ आपके रिश्ते कैसे हैं ये बात आपको रियल में इम्पैक्ट करती है। अब हम आते हैं हमारे आखिरी रूल पे, जिसके अकॉर्डिंग इसको कहते हैं the rule of seven days and seven years. यहाँ पे हमारे राइटर भाई साहब एक बड़ी सिंपल सी बात कहते हैं कि आप अगर किसी कंपनी में हायर किए जाते हैं तो सात दिनों के बाद बाद तक आपका वो फर्स्ट लव, वो फर्स्ट क्या लव एट फर्स्ट साइट, यार मेरे को वही लाइन याद नहीं आ रही थी, लव एट फर्स्ट साइट वाला जो फीलिंग होता है ना वो ख़त्म हो जाता है। यानी कंपनी में नए नए आप लगते हो, लोगों से मिलते मिलते हो, सब ऐसे हंसते खिलखिलाते चेहरे, लेकिन एक हफ्ते बाद ना आपको somewhere along the line company की थोड़ी थोड़ी रियलिटी सामने दिखने लगती है। इसी तरीके से ये भी पता लगाया गया है कि भैया सात साल कंपनी में काम करने के बाद भी कभी-कभी कुछ लोग होते हैं जो कहते हैं कि यार यहाँ पे मज़ा नहीं आ रहा। और अगर वाकई में आप किसी कंपनी के साथ बहुत लंबे समय से काम कर रहे हैं, पाँच छः सात साल हो चुके हैं और आपको अपना काम पसंद नहीं आ रहा है, तो it is time to move on, बस हो गया। तो कुल मिलाकर के राइटर भाई साहब का ये कहना है कि आप एक्चुअली में किसी कंपनी में बिलोंग करते हैं कि इसका एग्जैक्ट कोई टाइम तो नहीं है पता लगाने का, लेकिन सात दिनों से ज़्यादा और सात साल से कम होता है ये समय। तो अगर आप बहुत लंबे समय तक एक कंपनी में और उसके बावजूद आपको लग रहा है कि वहाँ आपको सही तरीके से ट्रीट नहीं किया जा रहा या आपको मज़ा नहीं आ रहा, तो it is time to move on. तो फिर चलिए, हमने इन सारे टॉपिक्स के बारे में बात कर लिया, हमने ये भी बात कर लिया कि ये नंबर और इन सब का बैलेंस कैसे बनाकर रखना पड़ता है। तो अब बात आती है इस इम्बैलेंस को किस तरीके से और बेटर हम संभाल सकते हैं। और उसी के साथ साथ एक बड़ी इंटरेस्टिंग लाइन है इस किताब में, जहाँ पे आपकी जो कंपनी का कल्चर होता है वो जिस तरीके से डिजाइंड है, बस उसी तरीके से कंपनी के लोग भी अपने आप को डिजाइन करना शुरू कर देते हैं। इसका मतलब क्या है वो हम अगले एपिसोड में सुनेंगे और उसी के साथ साथ हमारा अगला एपिसोड इंडिया के लिए एक काफ़ी प्राइड प्राउडफुल मोमेंट है, अगर मैं सही वर्ड बोल रहा हूं तो। बिकॉज वाकई में अगला एपिसोड में एक छोटा सा किस्सा है जो ताज होटल का है, जिसको पढ़ने के बाद मुझे इतना अच्छा लगा कि बाप रे, इंटरनेशनल लेवल पे लोगों को वो किस्सा पता है। क्या है वो जानेंगे अगले एपिसोड में। आपका इंतजार रहेगा। हमारे जो पूर्वज थे वो सबसे पहले वाले, एकदम स्टार्टिंग स्टार्टिंग वाले, वो लोग चालीस हजार साल एक ऐसी इकोनॉमी में रहते थे जहाँ पे भैया जब खाना चाहिए होता था तो उतना खाना अपन हंट करके ला रहे हैं, शिकार कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। मतलब जितना खाना चाहिए उतने सामान ला दिए जाते थे, जितने लोगों को पहनने के लिए कपड़े चाहिए उतने कपड़े बनाए जाते थे, ये सब चला। लेकिन दस हज़ार साल के पहले क्या अराउंड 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 कह सकते हैं अपन लोग, फार्मिंग का कॉन्सेप्ट शुरू हुआ, एग्रीकल्चर जो था वो शुरू हुआ। तो लोगों को पता चलने लगा कि भैया हम खाने को बना के स्टोर भी कर सकते हैं। अब ये तो बहुत ही खूबसूरत चीज़ थी, लेकिन इसी के साथ हमारी सोसाइटी ने खाने को और अलग-अलग रिसोर्सेज को अबंडेंस में इकट्ठा करना शुरू कर दिया, यानी ज़रूरत से ज़्यादा। अब इम्बैलेंस क्यों होते हैं उसके कई सारी वजह हैं, और उनमें से एक होता है इसी तरह का अबंडेंस, जिसको एक्चुअली में कहा जाता है डिस्ट्रक्टिव अबंडेंस। ये तब होता है जब आपकी ज़िंदगी में चैलेंज गायब हो जाता है और टेम्पटेशन आ जाती है। यानी कि आप अगर काम कर रहे हैं और आपका टारगेट ये है कि नहीं यार मेरे फलाना फलाना रेंट पूरे हो जाएं, बच्चों के जो फीस वीस है वो निकल जाए, थोड़ी बहुत मेरी लग्जरीज जो है वो पूरी हो जाए, हम लोग कभी बाहर जाएं, थोड़ी मूवी शो भी देख लें, यहाँ तक आपकी लाइफ में चैलेंजेस चल रहे हैं। लेकिन जैसे ही सारे चैलेंजेस खत्म हो गए, बेसिक नेसेसिटीज खत्म हो गई, अब अननेसेसरी तुम्हें कोई चीज़ नहीं चाहिए पर फिर भी उसको लेना है। क्यों? क्योंकि पड़ोसी के पास है, उसके पास है, इसके पास है, बड़े लोग जो हैं वो इस तरीके से करते हैं, मैं भी ये परफ्यूम खरीदूंगा जो पंद्रह हज़ार का परफ्यूम है, लगा के स्मेल क्या वाकई में मुझे पसंद आ रही है, कोई फर्क नहीं पड़ता। इसे कहते हैं डिस्ट्रक्टिव अबंडेंस, कि इतने पैसे हो गए हैं कि वो पैसे को खर्च कैसे करना है समझ में नहीं आ रहा। अब पैसे हों चाहे रिसोर्सेज हों, ये डिस्ट्रक्टिव अबंडेंस जो है ये हमारी कंपनी का एक कल्चर बन जाता है। तो इससे बचते कैसे हैं? सिंपल सी बात है, आपकी कंपनी का कल्चर जो है वो नंबर्स पे नहीं, जैसे हमने पहले एपिसोड में पढ़ा, लेकिन वो एक ऐसा कल्चर होना चाहिए जहां पे आपके जो कंपनी के लोग हों, जब उनकी बेसिक नेसेसिटीज जो है वो फुलफिल हो रही हैं, उसके अलावा वो कुछ और भी करें। मतलब उनका काम सिर्फ उस कंपनी में आके जॉब करना नहीं है, उनका काम थोड़ा सा और इंटरेस्टिंग हो, थोड़ा सा और इंपॉर्टेंट हो। और वो कैसे होता है उसको हम इस एपिसोड में समझेंगे। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं Simon Sinek की लिखी किताब Leaders Eat Last की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे।
सबसे पहली बात जो आपको ऑब्जर्व करनी है वो ये है कि आपकी कंपनी में जो लोग काम करने आ रहे हैं उनको प्राउड फील होता है आपकी कंपनी में काम करने से, आपकी टीम में काम करने से। ऐसा तो नहीं कि वो आते हैं, काम करते हैं, चले जाते हैं घर। अगर ऐसा है तो प्रॉब्लम है। एग्जाम्पल के तौर पे वेस्ट जेट एयरलाइंस के जो लोग हैं वो ये नहीं कहते कि यार हम तो ना ये फलाना फलाना कंपनी में काम करते हैं, वो ये कहते हैं भाई वी आर वेस्ट जेटर्स। इसका मतलब क्या होता है? जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं भोपाल से बिलोंग करता हूँ, मैं कैंपियन स्कूल में गया था, तो हम लोग एक दूसरे को कैंपियनाइट बुलाते थे। वैसे ही करके अलग-अलग स्कूल्स में जैसे जोसेफाइट्स, कार्मेलाइट्स, सागराइट्स, ऐसे नाम लग जाते थे लोगों के, पॉलीन और ऐसे ऐसे करते करते। कॉन्सेप्ट क्या होता है इसका? बड़ा ही सिंपल सा है भैया। आप जब इस तरीके से अपने लोगों को बुलाना शुरू करते हैं तो उनके अंदर एक सेंस ऑफ अटैचमेंट आती है कि भाई मैं ये हूं, मतलब कि मैं इस पर्टिकुलर स्कूल को बिलोंग करता हूँ। स्कूल के अंदर भी हाउसेस होते थे अलग-अलग, है ना, purple house, green house, Tagore, Ashoka. तो हम कहते थे ना हम यहाँ, हम टैगोरियंस हैं, हम अशोका को बिलोंग करते हैं। प्रैक्टिकली एक सेंस ऑफ अटैचमेंट आती है। आपकी कंपनी में भी एक सेंस ऑफ अटैचमेंट होना बहुत ज़रूरी है। और अगर आपके एम्प्लॉयज़ प्राउड फील नहीं करते ना, तो कुछ तो इम्प्रूव करना वहाँ पे बनता है। दूसरी चीज़ जो आपको बहुत ध्यान से देखना ज़रूरी है वो ये है, जो अगर आप, अगर आप एक लीडर हैं तो आप जिस तरीके से किसी भी एम्प्लॉय को ट्रीट करते हैं, बाकी सारे एम्प्लॉयज़ इस बात को बड़े ध्यान से ऑब्जर्व करते हैं। अगर मान लीजिए आपने उसको कमरे के अंदर बुला के भी कुछ बोला, वो जाके बाहर किसी को तो कुछ कहेगा और इवेंचुअली वो बात सब में फैलेगी। आप जिस तरीके से किसी एक एम्प्लॉय को ट्रीट करते हैं, बाकी एम्प्लॉयज़ को भी आप वैसे ही ट्रीट करेंगे। ये एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है जो हर इंसान के अंदर बाय डिफॉल्ट एग्जिस्ट करता है। तो आपको कोशिश ये करनी है कि अगर आपको किसी को डांटना भी है तो पब्लिक में जाकर सबके सामने एकदम ऐसे झल्ला के डांटना नहीं है, थोड़ा आराम से उसको पर्सनल लेवल पे ले जाओ और उसको एम्बेरस ना करें दस लोगों के सामने। क्योंकि अगर आप इस तरीके से बिहेव करते हैं तो आपके नीचे काम करने वाले भी जो लीडर्स होंगे ना, वो भी आपकी बातों से सीखेंगे। अब चलते हैं हमारे अगले पॉइंट पे, और इंडिया के लिए ये एक बहुत ही प्राउड मोमेंट है। साल 2008 में हम कभी नहीं भुला सकते जब वो एक टेररिस्ट अटैक हुआ था। करीबन 160 से ऊपर लोग जो थे इस अटैक में मारे गए थे। अब इसके चलते चलते हमारे जो होटल ताज था, वहाँ के जो एम्प्लॉयज़ थे, जो वहाँ पे शेफ थे, वहाँ पे जो स्टाफ मेंबर्स थे, काम करने वाले लोग थे, उनमें से कई सारे लोगों ने, इनफैक्ट किचन का जो स्टाफ था उन्होंने तो सर्कल बना के जो कस्टमर्स थे उनको अंदर खड़ा कर दिया था कि उनको कुछ नहीं होना चाहिए, अगर गोली लगे तो पहले हमको लगे, हमारे कस्टमर्स को कुछ नहीं होना चाहिए।
क्या लगता है आपको उनकी सैलरी कितनी है? दस पंद्रह लाख मिलते हैं उन्हें काम करने के। फिर क्यों अचानक से जो ताज होटल के जो एम्प्लॉयज थे उन्होंने इस तरीके से लोगों को बचाना सही समझा? क्यों लगता है ऐसा? क्यों वो इतना आउट ऑफ द वे चले गए? क्योंकि जैसे हमने इस एपिसोड की शुरुआत में और पिछले एपिसोड के एंड में कहा था, जैसे आपके कंपनी का कल्चर होगा उसी तरफ आपकी कंपनी के लोग जाएंगे। ये होटल ताज के वन ऑफ द रूल्स में से है कि वो लोग हमेशा अतिथि देवो भव पे बहुत ज़्यादा बिलीव करते हैं। वो लोग हमेशा अपने कस्टमर्स को प्रायोरिटी देते हैं। जो मिलिट्री के लोग होते हैं उनका बिल पूरी तरह से माफ़ हो जाता है। कोविड टाइम्स में भी हमने देखा किस तरीके से ताज सामने आकर डॉक्टर्स और नर्सेस की मदद कर रहा था। ये जो एटीट्यूड होता है, ये जो कल्चर होता है ना किसी भी जगह का, ये सीधे सीधे रिफ्लेक्ट होता है उसके एम्प्लॉयज़ में। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपका कल्चर सही बनना चाहिए। चाहे आपकी टीम बहुत ज़्यादा पैसे देती हो, कम पैसे देती हो, आपकी टीम का कल्चर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हमने ये तो देख लिया कि भैया जो कल्चर जहां जाता है कंपनी उधर पे ही जाती है, लेकिन अब हमारे अगले एपिसोड में हम जानने वाले हैं कि आपका लीडर जहां जाता है कल्चर लीडर के पीछे पीछे जाती है। यानी कि at the end of the day घूम फिर के सारी की सारी बात लीडर पे ही आती है। कैसे आती है अगले एपिसोड में आपका इंतजार रहेगा। इस किताब में हमने पढ़ा अलग-अलग तरीकों से कि किस तरह एम्प्लॉयज़ अलग-अलग प्रॉब्लम्स फेस करते हैं और उसको किस तरीके से एक लीडर को ध्यान में रखना चाहिए। पर जब आप एक टीम को लीड करते हैं, जब आप एक कंपनी को लीड करते हैं और उसकी जो क्वांटिटी हो वो धीरे-धीरे से बड़ी होने लग जाए, तो उस टाइम पे एज ए लीडर आपको एक बात का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। ये जो एक छोटी सी बात है ना, इसका पूरा रिलेशन उस टॉपिक से जो हमने शुरुआती एपिसोड्स में सुना था, सर्कल ऑफ सेफ्टी से। अब ये सर्कल ऑफ सेफ्टी का कॉन्सेप्ट कैसे हम लोग रिलेट करने वाले, वो हमारा आज का ये एपिसोड है। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं Simon Sinek की लिखी किताब Leaders Eat Last की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। हमारी ये कहानी शुरू होती है विथ मिस्टर कैप्टन मार्क्वेट। अब कैप्टन मार्क्वेट जो थे उन्होंने इसके पहले कई सारी सबमरीन्स को लीड किया था and he was a very experienced navy captain. अब इसी के साथ में ही वाज एक्सपेक्टिंग कि भैया अब उनका प्रमोशन होगा और अब वो एक और बड़े खिताब में जाएंगे। अब इसी के साथ कुछ पॉलिटिकल ड्रामा हुआ वहाँ पे। अब ये हर जगह होता है, चाहे कोई सा भी देश हो, चाहे कोई सी भी ऑर्गेनाइजेशन हो, पॉलिटिकल ड्रामा एग्जिस्ट्स एवरीवेयर। <laughs> तो वहाँ पे उनके साथ जो हुआ वो ये कि उनको प्रमोट करने के बदले प्रमोशन तो मिली ही मिली, लेकिन उनका काम जिस शिप में होना था वो और ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं बल्कि कंपैरेटिवली छोटी शिप थी। अब उनको पता था कि ये उनको पिनकाने के लिए किया जा रहा है, लेकिन कैप्टन मार्क्वेट ने कहा कि नहीं, मैं इसे चैलेंज की तरह लेता हूँ। ठीक है भाई। वो वहाँ पे पहुँचे और उनको पता था कि यहाँ पे लोग कम हैं और यहाँ पे हमें you know एक उनकी एक टैक्टिक्स हुआ करती थी किस तरीके से वो टीम को यूनाइट करके रखें वगैरह वगैरह। तो सबसे पहले उन्होंने वहाँ जा करके ऑर्डर्स जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वाले होते हैं उसको देना शुरू किया और सभी को उनकी रेपुटेशन के बारे में बड़ा पता था। कैप्टन मार्केट की तारीफ सभी ने सुनी थी। तो भैया सब उन्होंने जो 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 काम बोला सब करना शुरू हो गए। अब इसी के साथ हमारे जो कैप्टन मार्क्वेट भाई साहब हैं उन्होंने फाइनली अपने एक ऑर्डर्स देना शुरू किया ये देखने के लिए कि उनकी टीम के लोग कितना काम कर सकते हैं। तो उन्होंने कहा वन थर्ड्स को ओपन किया जाए। अब ये वन थर्ड क्या होता है इसको समझाने जाऊंगा तो एक लंबी कहानी है। सिंपल भाषा में शिप की अलग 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 स्पीड्स होती हैं, तो वो अलग अलग स्पीड में वन थर्ड पहली कैटेगरी होती है। तो उन्होंने उसमें उस शिप को चालू किया। उसी के साथ साथ में उन्होंने कहा कि इनको थोड़ा सा और टेस्ट करते हैं, टू थर्ड्स ओपन कर दिया जाए। जैसे ही ये बात बोली, वेट किया वेट किया, लेकिन कैप्टन को ऐसा लगा यार स्पीड तो इंक्रीज नहीं करी इन लोगों ने अभी तक। उनको समझ में आ गया कि इनको पता नहीं है टू थर्ड्स की स्पीड को कैसे एक्टिवेट किया जाता है। उन्होंने दोबारा हेल्म्समैन की तरफ देखा। हेल्म्समैन वो इंसान थे जो कैप्टन की मदद के लिए वहां खड़े होते हैं और वो जो कैप्टन का ऑर्डर होता है वो बाकी टीम मेंबर्स तक पहुंचाते हैं। तो कैप्टन ने जैसे ही दोबारा से कहा टू थर्ड्स को ओपन किया जाए, तो हेल्म्समैन ने जो ऑर्डर था उसको फॉरवर्ड कर दिया, लेकिन कोई भी चेंज नहीं हुआ। उन्होंने उनसे पूछा भैया स्पीड क्यों नहीं इंक्रीज हो रही है? तो वहां पे जो बंदा खड़ा था उसने कहा सर वो क्या है कि शिप में टू थर्ड्स अवेलेबल नहीं है। टू थर्ड अवेलेबल नहीं है मतलब? बोले सर वो ये वाली शिप में वो स्पीड लिमिट है ही नहीं। क्या बात कर रहे हो? इसके पहले कैप्टन मार्क्वेट ने जितनी भी शिप्स को चलाई थी जो मेजर मेजर लीड करी थी उनमें तो इतनी स्पीड थी, इनफैक्ट इससे ज़्यादा भी थी, लेकिन ये इंजन कैपेसिटी इसकी थी ही नहीं। अब जैसे ही बात उनको पता चली, उन्होंने वहाँ पे जो हेल्म्समैन खड़े थे जो ऑर्डर पास कर रहे थे उनको देखा, पूछा तो आपको पता था कि इसमें टू थर्ड नहीं है? जी सर पता था। तो आपने मुझे बताया क्यों नहीं जब मैं टू थर्ड कह रहा था? आपने ऑर्डर आगे क्यों बताया? नहीं आपका ऑर्डर था तो जो ऑर्डर था मैंने उसको आगे पहुंचा दिया। यहाँ पे कैप्टन मार्केट बड़े कंफ्यूज से हो गए। <laughs> उनको लगा यार ये कैसी शिप है, क्योंकि देखिए अगर आप एक अच्छे लीडर है ना तो आपकी बात को सुना ज़रूर जाएगा। अगर आप एक अच्छे लीडर हैं, आपकी काफ़ी तारीफ है, तो लोग आउट ऑफ रिस्पेक्ट और शायद हो सकता है आउट ऑफ फियर, वैसे तो आउट ऑफ फियर नहीं होना चाहिए, लेकिन जैसे भी हो वो आपकी बात को सुनेंगे। लेकिन आप जब एक नई नई टीम में शिफ्ट होते हो, कई बार उस टीम की फंक्शनिंग आपको नहीं पता होती, उस कंपनी के अलग अलग फीचर्स, उस कंपनी की अलग अलग बातें आपको पता नहीं होती। ऐसे टाइम पे आपको ऑर्डर्स नहीं देने हैं, बल्कि आपको उन लोगों को ऑर्डर के पास रखना है जो लोग एक्चुअली में उस कंपनी की वर्किंग को काफ़ी लंबे समय से जानते हैं। और इस बात को साइमन भाई साहब ने बहुत ज़्यादा क्लियर तरीके से एक्सप्लेन किया है कि जितनी भी अथॉरिटी होती है वो आपके पास नहीं होनी चाहिए। एज अ लीडर आपका काम।
इस किताब में हमने पढ़ा अलग अलग तरीकों से कि किस तरह एम्प्लॉयज़ अलग अलग प्रॉब्लम्स फेस करते हैं और हो वो धीरे धीरे से बड़ी होने लग जाए। तो उस टाइम पे एज ए लीडर आपको एक बात का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। ये जो एक छोटी सी बात है ना, इसका पूरा रिलेशन उस टॉपिक से जो हमने शुरुआती एपिसोड्स में सुना था, सर्कल ऑफ सेफ्टी से। अब ये सर्कल ऑफ सेफ्टी का कॉन्सेप्ट कैसे हम लोग रिलेट करने वाले, वो हमारा आज का ये एपिसोड है। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं Simon Sinek की लिखी किताब Leaders Eat Last की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। हमारी ये कहानी शुरू होती है विथ मिस्टर कैप्टन मार्क्वेट। अब कैप्टन मार्क्वेट जो थे, उन्होंने इसके पहले कई सारी सबमरीन्स को लीड किया था and he was a very experienced navy captain. अब इसी के साथ में ही वाज एक्सपेक्टिंग कि भैया अब उनका प्रमोशन होगा और अब वो एक और बड़े खिताब में जाएंगे। अब इसी के साथ कुछ पॉलिटिकल ड्रामा हुआ वहाँ पे। अब ये हर जगह होता है, चाहे कोई सा भी देश हो, चाहे कोई सी भी ऑर्गेनाइजेशन हो, पॉलिटिकल ड्रामा एग्जिस्ट्स एवरीवेयर। <laughs> तो वहाँ पे उनके साथ जो हुआ वो ये कि उनको प्रमोट करने के बदले प्रमोशन तो मिली ही मिली, लेकिन उनका काम जिस शिप में होना था वो और ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं बल्कि कंपैरेटिवली छोटी शिप थी। अब उनको पता था कि ये उनको पिनकाने के लिए किया जा रहा है, लेकिन कैप्टन मार्क्वेट ने कहा कि नहीं, मैं इसे चैलेंज की तरह लेता हूँ। ठीक है भाई। वो वहाँ पे पहुँचे और उनको पता था कि यहाँ पे लोग कम हैं और यहाँ पे हमें you know एक उनकी एक टैक्टिक्स हुआ करती थी किस तरीके से वो टीम को यूनाइट करके रखें वगैरह वगैरह। तो सबसे पहले उन्होंने वहाँ जा कर के ऑर्डर्स जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वाले होते हैं उसको देना शुरू किया और सभी को उनकी रेपुटेशन के बारे में बड़ा पता था। कैप्टन मार्केट की तारीफ सभी ने सुनी थी, तो भैया सब उन्होंने जो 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 काम बोला सब करना शुरू हो गए। अब इसी के साथ हमारे जो कैप्टन मार्क्वेट भाई साहब हैं, उन्होंने फाइनली अपने एक ऑर्डर्स देना शुरू किया ये देखने के लिए कि उनकी टीम के लोग कितना काम कर सकते हैं। तो उन्होंने कहा वन थर्ड्स को ओपन किया जाए। अब ये वन थर्ड क्या होता है इसको समझाने जाऊंगा तो एक लंबी कहानी है। सिंपल भाषा में शिप की अलग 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 स्पीड्स होती हैं, तो वो अलग अलग स्पीड में वन थर्ड पहली कैटेगरी होती है। तो उन्होंने उसमें उस शिप को चालू किया। उसी के साथ साथ में उन्होंने कहा कि इनको थोड़ा सा और टेस्ट करते हैं, टू थर्ड्स ओपन कर दिया जाए। जैसे ही ये बात बोली, वेट किया वेट किया, लेकिन कैप्टन को ऐसा लगा यार स्पीड तो इंक्रीज नहीं करी इन लोगों ने अभी तक। उनको समझ में आ गया कि इनको पता नहीं है टू थर्ड्स की स्पीड को कैसे एक्टिवेट किया जाता है। उन्होंने दोबारा हेल्म्समैन की तरफ देखा। हेल्म्समैन वो इंसान थे जो कैप्टन की मदद के लिए वहां खड़े होते हैं और वो जो कैप्टन का ऑर्डर होता है वो बाकी टीम मेंबर्स तक पहुंचाते हैं। तो कैप्टन ने जैसे ही दोबारा से कहा टू थर्ड्स को ओपन किया जाए, तो हेल्म्समैन ने जो ऑर्डर था उसको फॉरवर्ड कर दिया, लेकिन कोई भी चेंज नहीं हुआ। उन्होंने उनसे पूछा भैया स्पीड क्यों नहीं इंक्रीज हो रही है? तो वहाँ पे जो बंदा खड़ा था उसने कहा सर वो क्या है कि शिप में टू थर्ड्स अवेलेबल नहीं है।
टू थर्ड अवेलेबल नहीं है मतलब? बोले सर वो ये वाली शिप में वो स्पीड लिमिट है ही नहीं। क्या बात कर रहे हो? इसके पहले कैप्टन मार्क्वेट ने जितनी भी शिप्स को चलाई थी, जो मेजर मेजर लीड करी थी, उनमें तो इतनी स्पीड थी, इनफैक्ट इससे ज़्यादा भी थी, लेकिन ये इंजन कैपेसिटी इसकी थी ही नहीं। अब जैसे ये बात उनको पता चली, उन्होंने वहाँ पे जो हेल्म्समैन खड़े थे, जो ऑर्डर पास कर रहे थे, उनको देखा, पूछा तो आपको पता था कि इसमें टू थर्ड नहीं है? तो जी सर पता था। तो आपने मुझे बताया क्यों नहीं जब मैं टू थर्ड कह रहा था? आपने ऑर्डर आगे क्यों बताया? नहीं आपका ऑर्डर था तो जो ऑर्डर था मैंने उसको आगे पहुंचा दिया। यहाँ पे कैप्टन मार्केट बड़े कंफ्यूज से हो गए। <laughs> उनको लगा यार ये कैसी शिप है, क्योंकि देखिए अगर आप एक अच्छे लीडर है ना तो आपकी बात को सुना ज़रूर जाएगा। अगर आप एक अच्छे लीडर हैं, आपकी काफ़ी तारीफ है, तो लोग आउट ऑफ रिस्पेक्ट और शायद हो सकता है आउट ऑफ फियर, वैसे तो आउट ऑफ फियर नहीं होना चाहिए, लेकिन जैसे भी हो वो आपकी बात को सुनेंगे। लेकिन आप जब एक नई नई टीम में शिफ्ट होते हो, कई बार उस टीम की फंक्शनिंग आपको नहीं पता होती, उस कंपनी के अलग-अलग फीचर्स, उस कंपनी की अलग-अलग बातें आपको पता नहीं होती। ऐसे टाइम पे आपको ऑर्डर्स नहीं देने हैं, बल्कि आपको उन लोगों को ऑर्डर के पास रखना है जो लोग एक्चुअली में उस कंपनी की वर्किंग को काफ़ी लंबे समय से जानते हैं। और इस बात को साइमन भाई साहब ने बहुत ज़्यादा क्लियर तरीके से एक्सप्लेन किया है कि जितनी भी अथॉरिटी होती है वो आपके पास नहीं होनी चाहिए। एज अ लीडर आपका काम है विजन, आपका काम है आगे कंपनी कैसे बढ़ेगी, इस टीम को आगे कैसे बढ़ाएंगे। लेकिन जो अथॉरिटी वाली पोजीशन होती है वो उनके पास होनी चाहिए जिनको प्रॉपर इंफॉर्मेशन है, जो एक एक डिटेल्ड बातें जानते हैं उस शिप के बारे में या आपकी उस टीम के बारे में। इसी के साथ साथ में कैप्टन मार्केट की स्टोरी से ये बात पता चलती है कि आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपके एम्प्लॉयज सर्कल ऑफ सेफ्टी के अंदर खुद को महसूस करें। अगर उन्हें आपसे डर लगता है तो वो शायद आपको कभी बताएंगे भी नहीं कि असल में कंपनी में प्रॉब्लम क्या जा रही है, और अगर वो आपसे डरते हैं तो उन्हें सर्कल ऑफ सेफ्टी वाली फीलिंग नहीं आएगी। अगर वो सर्कल के अंदर एग्जिस्ट ही नहीं करते तो आपके एम्प्लॉयज़ उतनी ईमानदारी से शायद काम ना करें। अब देखिए यहाँ पर एक और एक कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है, ये एक मिलिट्री की कहानी है। यहाँ पर एक जनाब जो थे उनकी बहुत गंदी परेड लगाई जा रही थी और शायद ये कहा जा रहा था कि उनको मिलिट्री से निकाल फेंकेंगे। तो जब उनसे पूछा गया, वहाँ के जो नए नए लीडर आए थे, उन्होंने पूछा भाई इतना स्टर्न एक्शन क्यों लिया जा रहा है इसके खिलाफ? तो उन्होंने बताया कि भैया ये जो था यहाँ बैठे बैठे सो गया ड्यूरिंग द वर्किंग आवर्स. बोला यार इतनी छोटी सी बात पे तुम लोग इसको नौकरी से निकाल दोगे? अब भाई हम कोई बैटल फील्ड में थोड़ी हैं कि इसके सोने से किसी की जान चली गई या कुछ हो गया, ठीक है भाई गलती हो गई, सॉरी बोल रहा है वो। तो वहाँ पे एक ने बताया बात इसकी नहीं है कि ये सो गया, बात इसकी है कि जब हमने इसको पकड़ा और हमने इससे पूछा कि भैया तुम सो गए थे, तो उसने जवाब में नहीं बोला।
डिसऑनेस्टी हम लोग टॉलरेट नहीं करते। एज अ लीडर आपको इस बात का ध्यान रखना है, आपकी इंटेग्रिटी आपका सब कुछ है। सिंपल भाषा में अगर आपकी इज्जत लोगों को करनी है तो उसके लिए उनका ये पता होना ज़रूरी है कि अगला इंसान अपने उसूलों का पक्का है। अगर आप एक ईमानदार इंसान नहीं है, अगर आप थोड़ी ये ऊपर नीचे टाइप की बातें करते रहते हैं, माफ़ कीजिएगा, आपके पास चाहे कितनी ही पैसे क्यों ना हो, आपके पास कितना सारा कमांड, कितना सारा पावर क्यों ना हो, आपकी इज्जत नहीं होगी। तो सबसे पहली चीज़ है भैया, इज्जत कमानी है। दूसरी चीज़ यह है, लोग हमसे डरने नहीं चाहिए, उनको सेफ फील होना चाहिए, ताकि कल की डेट में अगर हमारी टीम में टू थर्ड है ही नहीं तो लोग डर के मारे बस काम ना करें, बल्कि आके आपको बताएं कि ऐसी ऐसी प्रॉब्लम है, ताकि आप उस प्रॉब्लम से टैकल करें। क्योंकि लीडर का काम है प्रॉब्लम को टैकल करना, ना ही सिर्फ ये ऑर्डर वो ऑर्डर को देते रहना। अब हम हमारे अगले एपिसोड में ये जानने वाले हैं कि किस तरीके से दोस्त बहुत ज़्यादा मैटर कर जाते हैं एक कंपनी में, एक लीडर के लिए। कैसे, अगले एपिसोड में पता चलेगा। आपका इंतज़ार रहेगा। दुश्मन हमेशा एक दूसरे के साथ लड़ाई करते हैं या फिर लड़ाई के नए नए बहाने ढूंढते हैं। दोस्त आपस में कोऑपरेट करते हैं। बस इस बात को बड़े ध्यान से सुन लीजिए, क्योंकि हमारा आज का एपिसोड बड़ा ही सिंपल सा, बड़ा ही स्वीट सा है और इसमें हमारे राइटर भाई साहब ने एक ऐसी बात बताई है जिसको थोड़ा दूसरे एंगल से समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम अक्सर ये समझते हैं कि दोस्ती का मतलब होता है एक दूसरे के चड्डी बड्डी यार, लेकिन अक्सर कंपनीज में बहुत अलग-अलग तरह की आइडियोलॉजीज वाले लोग होते हैं। आपकी पॉलिटिकल इंटरेस्ट अलग हो सकती है, आपकी कंपनी के विजन को लेकर के इंटरेस्ट अलग हो सकती है, आपको फुटबॉल पसंद है, अगले को क्रिकेट पसंद है, जो भी हो, इससे दोस्ती में कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। और उसको हम किस तरह से हैंडल करते हैं वो इस एपिसोड की कहानी है। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं Simon Sinek की लिखी किताब Leaders Eat Last की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। अगर आप किसी टीम के लीडर हैं या फिर आप अगर किसी कंपनी में मैनेजर हैं, तो आपने अक्सर नोटिस किया होगा कि अलग-अलग कंपनीज, अलग-अलग टीम्स, अलग-अलग मैनेजर्स जो होते हैं वो लोग छोटे-छोटे ट्रिप्स फॉर्म करते हैं। भैया कहीं पे कहीं हिल स्टेशन चले गए, कहीं उसी सिटी के अंदर किसी जगह पे इकट्ठा कर लिया लोगों को, या फिर किसी दिन बोल दिया कि भैया आज शाम को काम जल्दी ख़त्म करेंगे और हम एक पिज्ज़ा पार्टी रखने वाले हैं पिज्ज़ा ऑफिस की तरफ से। क्यों किया जाता है ये? इसलिए कि लोग कंपनी की इज्जत करें शायद, लेकिन इसका जो बड़ा रीज़न है वो ये है कि जो कंपनी में काम कर रहे लोग हैं ये एक दूसरे के साथ बात करें। देखो यार, एक कंपनी जो होती है वो लीडर ऑर्डर दे और बाकी लोग फॉलो करें, ये चल तो सकती है ऐसे कंपनी, लेकिन ऐसी कंपनी सिर्फ उतना ही काम करेगी या फिर उससे कम काम करेगी जितना उनसे एक्सपेक्टेड है।
लेकिन अगर वहाँ पे एक दोस्ती फॉर्म होने लग जाए लोगों के बीच में, लोग एक दूसरे को एक पर्सनल लेवल पे समझने लग जाए, तो कई बार इंटर एम्प्लॉय रिलेशंस में बहुत डिफरेंस आने लगता है। कई बार आप ये नोटिस करेंगे, जैसे हमने इस किताब के शुरुआती कुछ पन्नों में भी देखा था, किस तरीके से अलग-अलग लोगों ने इकट्ठा होकर के उस एक बेचारे जिसकी वाइफ डायबिटीज़ की पेशेंट हो रही थी, एक पाँव उसका खोने वाला था, सबने मिलके अपनी पेड लीव्स उसके नाम पे कर दी। क्यों होता है ऐसा? ऐसा सिर्फ और सिर्फ इसी रीज़न पे होगा जब आप अगले इंसान को एक्चुअली पर्सनल लेवल पे जानते हैं। और पर्सनल लेवल पे जानने के लिए आपको छोटी बड़ी एक्टिविटीज़ अपनी टीम के अंदर करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब अक्सर क्या होता है, इस मेंटालिटी के आते लोगों का ये मानना होता है भाई दोस्त जो होते हैं वो तो एकदम हमेशा एकदम गले में गले, वो हा क्या हाथों में गले और कंधे से कंधे मिलाए चल रहे गाने गा रहे हैं। नहीं यार, उसे अच्छी दोस्ती कहते हैं, उसे बेस्ट फ्रेंडशिप कहते हैं। लेकिन कलीग फ्रेंडशिप जो होती है उसमें हो सकता है आपकी आइडियोलॉजीज क्रैश करें, लेकिन उसके बावजूद आपका फोकस ये होना चाहिए कि आप दोनों का एंड गोल जो है वो आपकी टीम की बेटरमेंट है। मतलब at the end of the day हो सकता है आप कह रहे हैं कि नहीं इसमें चार सॉकेट लगाओ, अगला कह रहा है नहीं इसमें दो सॉकेट लगाओ, चार में खर्चा ज़्यादा बढ़ जाएगा, ऐसे में हम लोग प्रॉफिट भी ज़्यादा जनरेट कर सकते हैं और दो जो लगा रहे हो उसकी क्वालिटी अगर हम इंप्रूव कर दे तो उतना ही काम करेगा जितना चार में करता है। अब आपकी आइडियोलॉजीज अलग अलग है, लेकिन एंड में तो आप यही चाहते हो ना कि जो कंपनी का प्रोडक्ट हो वो अच्छा बने, प्रॉफिट ज़्यादा जनरेट करे, जो हमारे कस्टमर्स हैं उनको तकलीफ ना हो। दोस्ती का मतलब ये नहीं होता कि तुम्हारी हाँ में मेरी हाँ मिलेगी। दोस्ती का मतलब ये होता है कि मैं तुम्हारी डिसरिस्पेक्ट नहीं करता और मैं तुम जो बोल रहे हो उस चीज़ को सुनने के लिए रेडी हूँ। अगर आप अपनी कंपनी में लोगों की बातें सुनने के लिए ही रेडी नहीं होंगे तो बात आगे कैसे बढ़ेगी? हो सकता है आप अगले इंसान को ना सुने, हो सकता है आप अगले इंसान को सुन ले। फर्क सिर्फ और सिर्फ इतना पड़ता है कि जब अगले इंसान को हम सुनते हैं तो कई बार शायद हमें एक ऐसी बात पता चले जो शायद हमने सोची ही ना हो। लेकिन ये पॉसिबल तभी है जब आप एक हल्का सा दोस्ती का माहौल अपनी कंपनी के अंदर बनाए चलते हैं। अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज में भी ये बात बार-बार देखने मिली है। जैसे इस किताब में गॉड लाटे और हर्षित सैंडलिन का जो एग्जाम्पल दिया गया, वो कुछ हद तक एक ऐसा ही एग्जाम्पल है जिस तरह से अटल बिहारी वाजपेयी जी और नेहरू जी का एग्जाम्पल हुआ करता था। भले ही राइवल्स हैं, भले ही दोनों की आइडियोलॉजीज अलग हैं, उनके जो जो आ, मतलब स्कीम्स हैं, पैटर्न्स हैं, सब अलग हैं, लेकिन एंड में एक म्यूचुअल रिस्पेक्ट होती है एक दूसरे के लिए, क्योंकि दोनों को पता है कि दूसरा आदमी भी और मैं भी मिलके देश का भला ही करना चाहते हैं, बस मैं एक अलग तरीके से करना चाहता हूँ, ये एक अलग तरीके से करना चाहता है।
लेकिन at the end of the day एक म्यूचुअल रिस्पेक्ट अगर आप लोगों के बीच में है तो आपकी कंपनी अपने आप एक बहुत अच्छे लेवल पे प्रोग्रेस करेगी और इसके लिए आपको कुछ एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ लोगों को एक दूसरे के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करने दो और अगर ऐसा लगता है कोई तकलीफ आ रही है तो ये टीम को सिखाओ कि किस तरीके से भाई हमें किसी की बात को एकदम ना नहीं कर देना है, हमें उसकी बात को सुनना है, फिर हमें अपनी बात रखनी है। फाइनल रिजल्ट भले ही मैं ले लूंगा, लेकिन दूसरा अगर कोई बात कर रहा हो तो उसे काटना नहीं, क्योंकि अगर काट दी उसकी बात और अगले को इनसिग्निफिकेंट फील करवा दिया तो वो कभी आपका दोस्त नहीं बन सकता। हमारे अगले एपिसोड में हमें ये बात समझनी है दोबारा वापस आकर के कि किस तरीके से हम लोगों को लीड करें, ना ही नंबर्स को। अगले एपिसोड में आपका इंतजार रहेगा। हमारे अभी तक के सफर में हमने न जाने कितनी बार ये बात सुन ली कि भैया नंबर्स पर नहीं, लोगों पे ध्यान देना है। अगर आप नंबर्स पे जाते हैं तो आपके एम्प्लॉयज कभी भी सेटिस्फाइड फील नहीं करेंगे, लेकिन अगर आप लोगों पे जाएंगे तो बड़ा मजा आएगा, बिजनेस जो है वो अच्छे से चलेगा, आपकी जो गाड़ी है वो पटरी से ज्यादा डगमगाएगी नहीं। लेकिन अगर मैं ये कहूं कि अगर आप लोगों पर, अपने एम्प्लॉयज पर ध्यान देते हैं तो इस बात से आपके कस्टमर्स भी इफेक्ट होते हैं, तो आपको कैसा लगेगा? इसी के साथ इस किताब की one of the most heart breaking, tragic भरी, लेकिन एक ऐसी कहानी जिसमें हमें पता चलता है कि क्या होता है जब आप रिसर्चर्स और डिग्रीज और इन सारी बातों पे ध्यान करने लग जाते हैं और आप इंसान का ओपिनियन सिर्फ इस बात पे रिजेक्ट कर देते हैं कि नंबर कम है। ऐसे में क्या होता है? हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं Simon Sinek की लिखी किताब Leaders Eat Last की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। साल 2009 में हम सभी को पता है कि एक इंटरनेशनल रिसेशन का टाइम था, एक ऐसा समय जब इकोनॉमीज जो थी वो काफ़ी बुरी हालत में थी and companies were really struggling कि कैसे भी करके वो बस जिंदा रह जाए मार्केट में। ऐसे टाइम पे ऑब्वियस सी बात है अलग-अलग कंपनीज ने ये डिसाइड किया कि भैया हम लोग जो हैं लोगों को फायर करेंगे बल्क में ताकि हमारे पैसे हमारे पास बचे रहें। दूसरी तरफ लोगों ने यह भी डिसाइड किया कि लोगों की जो सैलरी है उसमें हम लोग कटिंग करना शुरू करेंगे।
यहीं पर एक कंपनी ने यह डिसाइड किया कि भैया अब आप लोगों को एक घंटे में जो अमाउंट मिलता था उसमें डेढ़ डॉलर और मिलेगा। जैसे ये बात मार्केट में आई तो सबने यहाँ पे इस सीईओ भाई साहब को पागल कहा। सबने कहा कि ये आदमी ऐसे टाइम पे कंपनी को डुबाने की सोच रहा है। जब मीडिया में इस बारे में बात हुई तो उस सीईओ का, उस मैनेजर का, उस लीडर का ये कहना था कि यार अभी के समय इकोनॉमी जो है वो बहुत खराब हो चुकी है, समय बहुत बुरा चल रहा है, ऐसे समय में हमें ये सोचना चाहिए कि हमारी इस एम्प्लॉय की जो फैमिली है हम इन्हें कैसे बचा सकते हैं। कंपनी को अगर थोड़ा नुकसान उठाना भी पड़ा तो पड़ा, लेकिन हमें इनके परिवार के बारे में भी तो सोचना है, क्योंकि इन्होंने ही तो मेहनत करके आज हमें, हम जहां पर बैठे हैं यहां पर बिठाया है। जब ये बात मार्केट में फैलने लगी तो कई सारे लोगों को एक पॉजिटिव एटीट्यूड आने लगा इस कंपनी की तरफ। उस कंपनी के प्रोडक्ट्स पहले भी अच्छे थे, बाद में भी अच्छे ही रहे, लेकिन फर्क ये पड़ गया कि बाहर के लोगों को जब ये कहानी पता चली तब उनके अंदर कहीं ना कहीं ये बात आई कि यार अगर कोई कंपनी अपने एम्प्लॉयज को इतना एक पर्सनल टच के साथ रखती है, एक तरह से उसे फैमिली की तरह ट्रीट करती है, यानी कि इस कंपनी को इंसान के वेलबींग से फर्क पड़ता है। इसका मतलब इनके जो प्रोडक्ट्स होंगे जब वो हमारे लिए बना रहे हैं वो भी इस प्यार और इस थॉटफुलनेस के साथ वो लोग बना रहे होंगे। तो इवेंचुअली जब रिसेशन खत्म हुआ, like every other recession, like every other recession, एक तो कभी-कभी टंग ट्विस्ट हो जाता है, कोई बात नहीं यार, थोड़ी गलतियां चलती हैं। <laughs> तो जब ये रिसेशन खत्म हुआ तो कहीं ना कहीं कंपनीज को अपने स्टॉक्स में एक सडन इंक्रीमेंट सा दिखने लगा। उस कंपनी के जो ओवरऑल रेट्स थे, सेलिंग ले लो या फिर आप स्टॉक मार्केट ले लो, वो काफी ऊपर जाने लगे, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि बाकी दुनिया को ये लगने लगा कि इन्हें परवाह है। ये मेथड ऑफ कंडक्ट जो है आज की डेट में अगर आप ध्यान से देखें तो एप्पल और फेसबुक जैसी कंपनीज बहुत ज़्यादा यूटिलाइज करती हैं और उससे भी ज़्यादा गूगल जैसी कंपनीज इसे अपना मोटो बनाकर चलती हैं। बात बड़ी सिंपल सी है, अगर आप अपने एम्प्लॉयज़ को खुश रखेंगे तो आपके कस्टमर्स ऑटोमेटिकली खुश होंगे, लेकिन अगर आप अपने एम्प्लॉयज़ को ही किसी फेंके हुए कचरे की तरह यूज़ करेंगे तो मुझे नहीं लगता कि जो आपके कस्टमर्स हैं कल की डेट में, they will feel confidence in your product. अब इसके बाद हम चलते हैं एक कहानी जिसका नाम होना चाहिए ब्लैक डेथ। ये एक ऐसी कहानी है जो एटीन्थ सेंचुरी के ख़त्म होते होते और नाइनटीन्थ सेंचुरी की शुरुआत का समय की बात है। अब इस समय ब्लैक डेथ नाम का एक बहुत बड़ा प्लेग फैलने लगा, जैसे अभी के टाइम कोविड चल रहा है, उसी तरह से उस टाइम पर ये ब्लैक डेथ नाम की चीज़ फैलने लगी। होता ये था कि जो प्रेग्नेंट लेडीज जब बर्थ देती थी एक छोटे से बच्चे को, तो बच्चे को अचानक से फीवर आना शुरू हो जाता था। कई सिचुएशंस में ऐसा होता था कि माँ को भी फीवर आना शुरू हो जाता था और आखिर में फीवर इतना तेज हो जाता कि दोनों की मौत हो जाती। लोगों ने झाड़ फूक और अंधविश्वास को भी बहुत बढ़ावा दिया इस टाइम पे। उनका कहना था कि विचेस जो हैं वो किसी किसी स्पेसिफिक हॉस्पिटल्स को कर्स कर रही हैं। इस बीच में न जाने कितनी साइंटिफिक रिसर्चिंग टीम्स जो हैं उन्होंने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, ये गलत है, इस वायरस के अंदर ये कंपाउंड नहीं मिल रहा है, इसको हम ऐसे ट्रीट कर सकते हैं। इस बीच में एक भाई साहब आए, उन्होंने कहा सुनो इधर आओ। बोले हाँ। बोले हाथ धो जाके। बोले हाथ धो मतलब? बोले हाथ धो जाकर के। सबने उनकी बात को ठुकराया। उनका सिर्फ और सिर्फ इतना सा कहना था, भैया देखिए आप जाके ऑपरेशंस करते हैं और उस ऑपरेशन को परफॉर्म करने के बाद चुपचाप पानी से हाथ धो लेते हैं और उसके बाद आकर के आप प्रेग्नेंट लेडीज को ट्रीट करते हैं। उसके पहले तक ये सर्जरीज और इन सब में इतना एडवांसमेंट नहीं हुआ था, लेकिन एटीन सेंचुरी के ख़त्म होते होते तक नॉर्मल हॉस्पिटल्स के अंदर भी सर्जन्स और ये डॉक्टर्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगे थे। लेकिन सर्जरी के बाद वो लोग हाथ नहीं धोते थे और सभी को ये बात पता है कि जो एक छोटा सा बच्चा होता है और स्पेशली चाइल्ड बर्थ के बाद एक लड़की जो होती है या फिर जो एक औरत होती है, उसका शरीर जो है वो बहुत वल्नरेबल स्टेज पे होता है, बहुत सेंसिटिव होता है। इस टाइम पे अगर किसी भी तरह का जर्म डॉक्टर के हाथों में होता था वो ट्रांसफर हो जाता था और इस कारण से फीवर होता था। लेकिन किसी ने उन डॉक्टर भाई साहब की बात पे यकीन ही नहीं किया, क्योंकि भैया जब इतनी बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज का अभी तक रिजल्ट नहीं आया तो हम तुम्हारी बात पे क्यों यकीन करें। बारह साल बाद यूरोप और अमेरिका में उस टाइम जो मेडिकल फ्रेटर्निटी के रूल्स चलते थे, उन्होंने रिटन अपॉलजी दी थी उस डॉक्टर को और लोगों को ये बात कहते हुए कि at the end of the day doctor की ही बात सही थी और वो बड़ी से बड़ी जो बीमारी थी जो ये बड़ी बड़ी एजेंसीज भी ख़त्म नहीं कर पा रही थी, उसको एक्चुअली में सिर्फ हाथ धोकर भी ख़त्म किया जा सकता था। डॉक्टर की बात सिर्फ इसलिए नहीं मानी क्योंकि डॉक्टर के साथ कोई बहुत बड़ी रिसर्च टीम नहीं आई थी। नंबर्स नहीं, इंसान मैटर करते हैं। इसके ऊपर इस किताब में न जाने कितने किस्से लिखे गए हैं, लेकिन उन सभी किस्सों में, उन सभी चैप्टर्स में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एपिसोड और सबसे ज़्यादा दिल को छू लेने वाली जो कहानी है, मुझे यही वाली लगती है। अब हमारे अगले एपिसोड में हम ये जानने वाले हैं कि ये नंबर्स वंबर्स से हटकर अब बात करते हैं जनरेशन्स की। भाई ऐसा क्या हो गया कि आज तक के इतिहास में इतना खतरनाक एक जनरेशनल डिफरेंस बना जहां पर इंसान एक दूसरे की परवाह क्या करते थे, एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करके रहते थे। सडनली ये एटीट्यूड कहां से आ गया कि भैया पहले मुझे अपनी नाव बचानी है, बाकियों को हम बाद में देखेंगे। ये आइडियोलॉजी लोगों के अंदर कैसे आई, इसे अगले एपिसोड में समझेंगे। आपका इंतजार रहेगा। हम सभी को ये बात पता है कि अर्ली नाइनटीन्थ सेंचुरी और मिड नाइनटीन्थ सेंचुरी के टाइम पे जो जनरेशन पली बड़ी है, ये ऐसी जनरेशन है जिसने वर्ल्ड वॉर जैसी चीज़ें, आज़ादी की लड़ाइयाँ जैसी चीज़ें, इन सब में पार्टिसिपेट किया है। अब ऑब्वियसली प्राउड फील करने वाली तो बात है, भले ही जॉब्स नहीं थी, बहुत बुरे बुरे हाल थे, तो उन्होंने किस तरीके से उस समय सर्वाइव किया, कैसे छोटे छोटे बच्चों ने अपनी पूरी पूरी फैमिली की जिम्मेदारी कंधों पर ली जब उनके पेरेंट्स की डेथ हुई या पापा कहीं पे शहीद हो गए। These are all amazing stories. लेकिन इन्होंने कभी अपना बचपन नहीं जिया और ये फैक्ट है। तो जब फाइनली इनके बच्चे हुए तो इन्होंने अपने बच्चों को थोड़ा स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ भी प्रोवाइड करी, लेकिन उसी के साथ में उन्होंने अपने बच्चों को वो प्रोविजंस भी दिए जो भैया उन्होंने अपने बचपन में एंजॉय नहीं किए थे। तो प्रैक्टिकली वाली बात होती है ना कि जो मेरे साथ हुआ वो मेरे बच्चों के साथ नहीं होना चाहिए, वाला हल्का से एक ट्रीटमेंट जो है वो शुरू हुआ। लेकिन इसी के चलते कहीं ना कहीं उन्होंने ये बात भी अपने बच्चों को सिखाई कि भैया समय जो है वो बहुत ज़्यादा बुरे हो सकते हैं, क्योंकि ये एक ऐसी जनरेशन थी जिसने डिप्रेशन पीरियड्स को भी सहा है। डिप्रेशन पीरियड्स अगर आपको नहीं पता क्या है, ये एक ऐसा समय हुआ करता था जब खाने की किल्लत हो रखी थी, बिजली विजली तो बहुत दूर की बातें हैं, मेन प्रॉब्लम ये थी इंसान भूख से मर रहे थे, जॉब्स अवेलेबल नहीं हो रही थी, जॉब्स अगर अवेलेबल होती तो इतने कम दामों में होती, कई जगहों पे तो लोग खाने के लिए जॉब करने के लिए तब रेडी थे। तो ऐसी सिचुएशंस में भैया उन्हें पता था कि भैया लाइफ में अगर तुम्हें कहीं से प्रॉफिट नहीं हो रहा हो तो ज़बरदस्ती वो काम करने मत जाओ, खुद को सेफ रखो। अगर तुम्हें कोई चीज़ पानी है तो जाओ और जाके उसे पालो, किसी को अपने रास्ते में खड़े ना होने दो, क्योंकि अगर तुम किसी और को अपने रास्ते में खड़ा होने दोगे, क्या पता वो तुम्हारे साथ धोखे धखाड़ी कर दे, क्या पता कल की डेट में तुमसे तुम्हारी चीज़ छीन ले। प्रैक्टिकली सेफ रहने की मेंटालिटी को बार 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 अपने बच्चों के अंदर डाला गया।
इसके रिस्पॉन्स में यह कहा जाता है कि जो 1970s, 1990s, 1990s की जो जनरेशन होती है, अब ये हर देश के लिए अलग-अलग है, हो सकता है अमेरिका में 1970s हो तो इंडिया में 1980s हो। प्रैक्टिकली इस समय की जो मैक्सिमम जनरेशन है, ये एक ऐसी जनरेशन रही जो मी जनरेशन के नाम से जानी जाती है। प्रैक्टिकली अगर अपना काम बनता तो भाड़ में जाए जनता वाला एक एटीट्यूड कई सारे लोगों के अंदर काफी ज्यादा फेमस था। लेकिन अगर आपको लग रहा हो कि ये जनरेशन एक्चुअली में रियल प्रॉब्लम थी, तो आप एक्चुअली में बहुत ज़्यादा गलत हैं। रियल प्रॉब्लम शुरू हुई हमारी जनरेशन के साथ, एक ऐसी जनरेशन जिसने इंटरनेट के युग में जन्म लिया। तो हमारा ये सोचना होता है ना कि यार हम तो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, मतलब हमसे पंगे नहीं, क्योंकि भैया हमारी जनरेशन जो है उसके पास वो नॉलेज है जो हमारे प्रीवियस जनरेशन के पास तो बिल्कुल भी नहीं थी। और हमारे यहाँ पे तो बारह-बारह साल के बच्चे ऐसी ऐसी बातें जानते हैं जो हमारे पेरेंट्स या हमारे ग्रैंड पेरेंट्स ने शायद चालीस साल की उम्र में जाके समझी हो। तो एक तरह की प्राउड फीलिंग हमारे अंदर एग्जिस्ट करती है। हम लोगों का ये मानना है कि हम लोग एक टाइम पे बहुत सारे काम कर सकते हैं। और यहीं पे Simon Sinek भाई साहब अपनी कलम का इस्तेमाल करते हुए हमें ये बात समझाते हैं कि दरअसल हमारी जनरेशन मल्टीटास्किंग नहीं बल्कि मल्टीपल टाइम्स डिस्ट्रैक्ट होने वाली एक जनरेशन है। कैसे? बड़ा ही सिंपल सा एग्जाम्पल है। अब आप इमेजिन करके देखो, आप एक प्लेन में बैठे हुए हो, एकदम तेजी से वो प्लेन जो है अपने डेस्टिनेशन की तरफ जा रही है। अब ये जो प्लेन होती है वो जनरली हवा में ऑटो पायलट पे चलती है, ठीक है। और इसी तरह से जो प्लेन के साथ कम्युनिकेट करने वाला रेडियो टावर होता है, जिसके बारे में हमने शुरुआती एपिसोड्स में बात करी थी, वो रेडियो टावर में एक भाई साहब बैठे हुए हैं। अब यार उस आदमी का काम क्या है, जब फ्लाइट वहां से मैसेज भेजेगी तो रिस्पॉन्ड करना है, सिंपल सी बात है, और फ्लाइट को देखते रहना है कि भैया सब कुछ सही है क्या। मैक्सिमम काम जो है वो मशीनें बड़े आराम से संभाल लेती हैं। उनके पास होता है बहुत सारा फोकट का टाइम, पायलट भाई साहब के पास बहुत सारा टाइम होता है। तो इस बीच में अगर वो मोबाइल में गेम खेलना शुरू कर दें या फिर अपने ईमेल चेक करना शुरू कर दें या फिर इंस्टाग्राम पे कितने लाइक्स मिल रहे हैं ये देखना शुरू कर दें, तो क्या आप इस बात से कंफर्टेबल हो? क्या आप इस नॉलेज के साथ कंफर्टेबल हो कि जिस आदमी को आपकी फ्लाइट के ऊपर निगरानी रखनी चाहिए वो आदमी बैठ के अभी अपने सोशल मीडिया पे लाइक लाइक खेल रहा है? थोड़ी सी अनकंफर्टेबिलिटी तो रहेगी, लेकिन ये अनकंफर्टेबिलिटी क्यों हो रही है? क्योंकि हमें अटेंशन चाहिए उस समय, भैया हमारी गाड़ी पे ध्यान दो नहीं तो कल को हम मर जाएंगे। इस मेंटालिटी के साथ हम लोग उस अनकंफर्टेबिलिटी को फेस करते हैं। लेकिन यहां पे अगर ये लाइफ और डेथ वाली अगर आप सिचुएशन हटा दो और आप नॉर्मली कहीं पे बैठे हुए हो, आप किसी के साथ बात कर रहे हो, उसके बीच में आपके फोन में एक टडिंग करके कुछ बजता है। अब यार नोटिफिकेशन की आवाज़ मैं अपने मुंह से नहीं निकाल सकता तो समझ लेना। अब आपका नोटिफिकेशन बजा और वहां से आपने अपने फ़ोन की तरफ हल्की सी नज़रें घुमाकर देखी, नज़रें घुमाकर देखने पर आपको ये पता चलता है कि आपके फ़ोन में एक नोटिफिकेशन आया है कि आपके दोस्त ने कोई बात कमेंट करी है और कोई लड़की जिस पे आपका बड़ा क्रश क्रश सा है उसने आपकी फ़ोटो को लाइक किया है। अब इन सब के दौरान आप जिसके साथ जो बातें कर रहे थे, जो कॉन्वर्सेशन कर रहे थे, क्या अभी भी आप उसकी बातों पर ध्यान दे रहे हैं? नहीं, आपका ध्यान डाइवर्ट हो जाता है। ये हमारे जनरेशन की छोटी नहीं बल्कि एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन चुकी है कि हम लोग अपने कॉन्वर्सेशंस पे फोकस्ड नहीं हैं। अगर हम लोग बैठ करके कोई मूवी देख रहे हैं तो उस मूवी के बीच में हम लोग अपने इंस्टाग्राम को ओपन कर लेते हैं। मूवी सामने चल रही है, मतलब किसी ने मेहनत करके उस सीन को क्रिएट किया है, लेकिन हम इतने लंबे कंटेंट को एक टाइम पे नहीं देख पा रहे हैं। ये जो प्रॉब्लम है ना, इसको एडीएचडी के नाम से भी जाना जाता है। एडीएचडी का मतलब होता है attention deficit hyper activity disorder. Simple भाषा में समझाऊं अगर, एक जगह पे बैठ नहीं पाना। यहाँ से वहां क्या हो रहा है, वहां से यहाँ क्या हो रहा है, अरे मेरे फोन में कुछ तो नहीं आया, अरे ये क्या हो रहा है, अरे उसकी हालत कैसी, अरे अपने दिमाग को एक जगह पे क्यों नहीं रख पा रहे हम लोग। ये ये जो प्रॉब्लम होती है ना, ये जो इसको कहते हैं, क्या कहते हैं, एडीएचडी, हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर। अब देखिए, ये नहीं है कि भैया हम सबके अंदर एडीएचडी है, लेकिन कुछ सिचुएशंस में ये बात बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और एंजाइटी नाम का जो आप लोगों ने वर्ड सुना है ना, ये हमारी जनरेशन में सबसे ज़्यादा एग्जिस्ट करता है। हमारी जनरेशन एक ऐसी जनरेशन है जिसकी लाइफ में खुशियों को लाने के लिए हमें बहुत मशक्कत करनी पड़ती है। हमारी प्रीवियस जनरेशन को कभी ये दिक्कत नहीं थी। हमें ये दिक्कत इसलिए आ गई है क्योंकि एक तो हम लोग युद्ध नहीं कर रहे हैं जाकर के, हमारी ज़िंदगी अपने पेरेंट्स और अपने ग्रैंड पेरेंट्स के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा आसान है। दूसरी प्रॉब्लम यह है कि हर चीज़ अबंडेंस में अवेलेबल है। मतलब एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो तो समझ में आता है, नहीं भैया फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, टिकटॉक है, स्नैपचैट है, भैया सारे देखने में, सारे के सारे मैनेज करने। तो इसके कारण ना एक बहुत अटेंशन को हम एक जगह पर नहीं रख पा रहे हैं। और ये अटेंशन एक जगह पर ना रख पाना लीडरशिप के साथ कैसे कनेक्टेड है, ये हम अगले कुछ एपिसोड्स में बड़े आसानी से समझने वाले हैं। हमारे अगले एपिसोड्स जो हैं उनमें प्रैक्टिकली हम इन किताब के सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बातों पर ध्यान देने वाले हैं और उसी के साथ साथ हम लोग इस किताब के कुछ फाइनल पन्नों पर बढ़ने वाले हैं। तो अगले एपिसोड में आपका इंतज़ार रहेगा।
अगर आप 1997 के आसपास पैदा हुए हो और स्पेशली अगर आप 2000s के एरा में पैदा हुए हो, ये एपिसोड भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे बड़े ध्यान से समझना। मतलब ऐसा समझ लो कि इन सभी एपिसोड्स में जितनी भी बातें हुई हो उनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एपिसोड ये वाला है। क्यों है ये वाला एपिसोड इंपॉर्टेंट? इसका छोटा सा ट्रेलर हमने पिछले एपिसोड के एंड एंड तक में समझ लिया कि हम लोग हमारी जो ये जनरेशन होती है इसे डिस्ट्रैक्टेड जनरेशन बुलाते हैं। लेकिन देखो यार, प्रॉब्लम की बात करोगे तो उदासी आती है। इस एपिसोड में हम एक सोल्यूशन की बात करेंगे और उस सोल्यूशन के लिए हम पहुंचने वाले हैं नशा मुक्ति केंद्र, लेकिन इस बार विदेशी। और इस विदेशी नशा मुक्ति केंद्र को काफी फेमसली अमेरिका में कहा जाता है अल्कोहलिक्स एनोनिमस, जिसे ए ए के नाम से भी जाना जाता है। तो हम ये हमारी जनरेशन को सुधारने के लिए नशा मुक्ति केंद्र क्यों लेकर के जा रहे हैं, इसके पीछे की वजह इस एपिसोड के खत्म होते होते तक आपको समझ में अपने आप आ जाएगी। तो कुर्सी की पेटियां बांध लीजिए, हमारे सफर का ये लास्ट सेकंड एपिसोड शुरू होने वाला है। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं Simon Sinek की लिखी किताब Leaders Eat Last की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। अक्सर आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि जब भी हम किसी से पॉइंट्स के बारे में सुनते हैं कि वो कहे कि भैया दस स्टेप है, ये दस स्टेप को कंप्लीट कर लिया तो आपका वेट लॉस अपने आप हो जाएगा, और ये सारे के सारे स्टेप इक्वली इंपॉर्टेंट होते हैं, तो ये इक्वली इंपॉर्टेंट बात हमेशा कही जाती है। मतलब ये कि भैया जितनी भी बातें कही गई हैं उनमें से कोई भी आपको पीछे नहीं छोड़ना है। लेकिन जब अल्कोहलिक एनोनिमस के जो लीडर हैं उनसे पूछा गया कि भैया ये बारह के बारह जो स्टेप हैं जो आप लोग कहते हैं कि ये बारह स्टेप किसी ने क्लियर कर दिए तो किसी के भी नशे उतर जाएंगे, तो उनके लीडर का जवाब था नहीं, बारहवां स्टेप जिसने क्लियर कर लिया उसके नशे उतर जाएंगे। ग्यारह तक कंप्लीट करने के बाद भी आप वापस जा सकते हो, मतलब वापस आपके ये सिगरेट, दारू, नशे, कोकेन, ड्रग्स वापस शुरू हो सकते हैं। लेकिन एक बार आप बारहवें स्टेप पर आ गए उसके बाद कोई दिक्कत की बात नहीं है। यानी ये ट्वेल्थ स्टेप सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, the concluding step. क्या होता है ये कंक्लूडिंग स्टेप? हमारे साइमन भाई साहब ऐसे कंधे वंधे आगे करके ईयर एकदम ओहो क्या बोलने वाला है ये अमृत भरी बातें। तो वहां से जब उनका रिप्लाई आया वो ये था कि स्टेप नंबर बारह है कमिटमेंट दूसरे जो नशे में डूबे हुए लोग हैं उन लोगों की मदद करने का।
जनाब बड़े ध्यान से सुनिएगा, पहले के पहले ग्यारह स्टेप जो होते हैं वो इंसान के खुद से रिलेटेड होते हैं कि वो किस तरीके से नशे छोड़ सकता है। लेकिन जो ट्वेल्थ स्टेप होता है ना, वो इंपॉर्टेंट इसलिए कि एक बार जब वो आदमी अपने नशे तब छोड़ता है जब उसके अंदर एक सेंस ऑफ सर्विस आ जाती है, एक इस तरह का एटीट्यूड आ जाता है कि यार मैं किसी और का जो ये बुरा लाइफस्टाइल है मैं उसे छुड़वाने के लिए उसकी मदद करूंगा। इसलिए आपने कई बार नोटिस किया होगा कि न जाने कितने सारे सेलिब्रिटीज जिन्होंने ये सिगरेट, दारू, गांजा, नशे इनसे बाहर आए हैं, तो सबसे पहले वो लोग क्या करते हैं, किसी तरह की एक ऑर्गेनाइजेशन बना लेते हैं, छोटी सी एक एनजीओ ग्रुप बना लेते हैं जिससे वो दूसरे लोगों के भी नशे छुड़वा सके। क्यों करते हैं लोग ऐसा? ये ट्वेल्थ स्टेप इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? इसको सिंपल सी भाषा में अगर कहें तो जब हम लोग ये नशा मुक्ति केंद्र को देखते हैं तो नोटिस कीजिएगा ये कभी ऑनलाइन इवेंट नहीं होता कि हम सब अपने घर से बैठे हुए हैं, फेसबुक पे ग्रुप बना ली, इंस्टाग्राम पे लाइव ले लिया, बोले हाँ भैया तुम्हारे नशे छूट रहे, हाँ छूट रहे भैया एकदम, आपके कैसे चल रहा है, अरे मेरे भी छूट गए। ऐसा नहीं होता। हम लोग हमेशा किसी बेसमेंट पे मिल रहे हैं या फिर किसी हॉल को एक करके रखा हुआ है और बड़े शांति से ये सारे के सारे मिलते हैं। क्यों? क्योंकि जब वहां बैठकर आप किसी की तकलीफ को अपनी आंखों के सामने देखते हैं, जब आप इस बात को महसूस करते हैं कि मैं अकेला नहीं फंसा हूं, मेरे साथ में और भी बहुत सारे लोग हैं, ये जो मेरे भाई बहन हैं ये हैं मेरे साथ, इसे कहते हैं सेंस ऑफ कॉमराडरी या फिर कमराडरी। बहुत सारे प्रोनाउंसिएशन है, हिंदी में बड़ा सिंपल सा मतलब है कोई हमारे साथ है, हम अकेले नहीं हैं, इस बात की एक छोटी सी फीलिंग। ये सेंस ऑफ कॉमराडरी जो होती है, इसको समझने के लिए आप दो एग्जाम्पल्स लीजिए। सबसे पहला, आप अगर किसी कंपनी में काम करते हैं या फिर कभी आपने स्कूल में हैं और आप अपने दोस्तों के साथ कोई प्रोजेक्ट करने के लिए बैठते हैं, आपकी मेमोरीज ये कभी नहीं होती हैं कि हाँ हम लोग बैठे थे, हम लोगों ने सबने अपना अपना काम बांटा, हम सबने अपना अपना काम किया एंड हमारा प्रोजेक्ट जो था वो बन गया। नहीं यार, वो एक प्रॉब्लम आ गई एंड मोमेंट पे, हम लोग को समझ में नहीं आ रहा था कैसे करना है। दस बजे तक तो सारांश के पापा ने बोला था कि हम लोग को घर जाना है, लेकिन यार उसके पापा का भी लेट हो गया, हमारे घर वाले भी डांट रहे थे, हम कह रहे थे कि सुनो ना प्लीज हम आदित्य के घर में नाइट स्टे कर लें क्या, हम लोग इसको कर लेंगे। रात के दो बजे तक बैठ के उस प्रोजेक्ट को हम लोगों ने निपटाया। वो खाना जो आकर के आंटी ने रखा था वो खाना भी ठंडा हो गया। सब गलत हो रही है यार इस स्टोरी में, लेकिन ये स्टोरी है जो हम लोग हमेशा याद रखते हैं। क्यों? खाना ठंडा हो गया इसलिए, काम लेट हो गया इसलिए नहीं। जब आप वो एंड मोमेंट पे बैठते हो ना, तो सडनली ना इसका वो काम है, उसका ये काम है, ये वाली फीलिंग काफी हद तक खत्म हो जाती है। सब लोग इकट्ठे आ जाते हैं। और जब हम किसी के साथ बैठकर कोई काम करते हैं ना, देखिए मैं नहीं कह रहा सौ लोगों की सर्कल हो, मैं कह रहा हूं वो दो लोग हों, तीन लोग हों, चार लोग हों, वो आपका जो छोटा सा सर्कल होता है उसके अंदर आपकी प्रोडक्टिविटी अपने आप बढ़ने लगती है और आपका दिमाग जो है ना वो ऑक्सीटोसिन रिलीज करता है। अगेन वो केमिकल जो हम लोग अगर कभी किसी दूसरे की मदद करें और उसके चेहरे पर एक स्माइल ला दें, तब रिलीज होता है। वो केमिकल जिसे केमिकल ऑफ लव भी कहा जाता है। ये केमिकल ऑफ लव जो है ना, बस इसी का सारा का सारा गेम है। अब इन सारी कहानियों का हमारी जनरेशन के साथ क्या का रिलेशन था भाई? रिलेशन बड़ा ही सिंपल सा है। हमारी जनरेशन जो है, ये रियल लाइफ कमराडरी जो है, इससे बहुत दूर आ चुकी है। हम लोग कहीं ना कहीं आज की डेट में हर चीज को वर्चुअल बना चुके हैं। डेटिंग जैसी चीज जो कायदे से सबसे ज्यादा इंटीमेट मानी जाती थी, इवन आज ये भी ऑनलाइन होने लगा है। दोस्तियां ऑनलाइन बन रही हैं। हम लोग हमारे उन दोस्तों के साथ जिनके साथ शायद साथ में बैठ के ऑनलाइन गेम खेल रहे हैं, हम कभी उनसे मिल भी नहीं पा रहे हैं। अगर देश अलग हो तो समझ में आता है, अगर स्टेट्स अलग हो समझ में आता है, चलो शहर अलग हो वो भी समझ में आता है, लेकिन एक ही शहर में बैठ करके एक ही ऑनलाइन गेम खेल रहे हैं, जानते हैं एक दूसरे को, ये स्कूल में जाता है, वो स्कूल में जाता है, इंस्टाग्राम पे कनेक्टेड है, फेसबुक पे कनेक्टेड है, लेकिन कभी गले से गले मिलके कनेक्टेड नहीं हुए। ये बात एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बनती जा रही है। प्रॉब्लम इसलिए क्योंकि इंसानों ने कहीं ना कहीं ये समझना शुरू कर दिया है कि भैया फेसबुक पे 400 दोस्तों का होना बहुत सही चीज़ है, पर उन्हें गले लग के किसी दोस्त के साथ जब रोते हैं या अपनी प्रॉब्लम शेयर करते हैं, उसके एक्सपीरियंस से हम लोग कहीं ना कहीं दूर जाते जा रहे हैं। और जब हम इन एक्सपीरियंसेस को अपनी लाइफ में छोटा-छोटा करके एक्सपीरियंस नहीं कर पा रहे, तो फाइनली इवेंचुअली आखिरकार हमारा जब दिमाग एक लेवल से ज़्यादा डिस्ट्रॉयड सा फील करने लगता है, डिप्रेस सा फील करने लगता है, तब हम एक साइकोलॉजिस्ट के पास जाकर बैठते हैं। जब हम उस साइकोलॉजिस्ट के साथ बातें करते हैं तो ज़रूर वो अपनी मेडिकल एक्सपर्टीज़ लगाकर आपको एक सोल्यूशन प्रोवाइड करते हैं, बिल्कुल सही बात है, लेकिन वो सिर्फ वही काम सबसे पहले करते हैं जो आपके दोस्तों का काम होता है, जो आपकी इस कमराडरी का काम होता है। देखिए जनाब, आप अकेले अकेले रह करके एक प्रॉपर इंसान बन के तो नहीं रह पाएंगे। इंसान has always been a social animal, ये फैक्ट है। अगर आप एक इंट्रोवर्ट भी हैं तो भी कोई एक तो होता है जिसके साथ आपको बैठना पसंद है, लेकिन अगर ऐसा है तो उस बात को समझें। कई बार आपकी जो डीप रूटेड डिप्रेशन है उसकी वजह ऐसे ही ऑनलाइन रिलेशंस होते हैं। और आज की डेट में जैसे हमने पिछले एपिसोड में बात करा एडीएचडी का कि भैया अटेंशन नहीं रख पा रहे, उसी तरह से डिप्रेशन और एंजाइटी जैसी चीज़ें भी हमारी ही जनरेशन है जिसको सबसे ज़्यादा हो रही हैं। बात बहुत सिंपल सी है, 400 दोस्त हैं लेकिन गले एक से भी नहीं लगे।
दोस्तों का होना या लोगों का होना इसलिए इंपॉर्टेंट नहीं है कि भैया वो आपके साथ बैठेंगे, आपके साथ बात करेंगे। इट इज़ सिंपली बिकॉज़ ये जो ह्यूमन बीइंग्स है ना, हम लोग ये हजारों हजारों सालों से सिर्फ और सिर्फ इसलिए इतने सिविलाइज्ड या इतने ज़्यादा बाकी जानवरों के कंपैरिजन में अमेजिंग इसलिए नहीं हुए हैं कि हम लोगों को दूसरों की मदद करनी चाहिए, बल्कि सिर्फ बात इतनी सी है कि हमें दूसरों की मदद करना अच्छा लगता है। ऐसा कोई भी इंसान नहीं है जिसके कारण अगर किसी और के चेहरे पर एक छोटी सी हंसी आ जाए तो उसे अच्छा नहीं लगेगा। हमें अच्छा लगता है और यही तो फीलिंग है जो हमें कई सारे जानवरों से अलग बनाती है। तो अगर आपको इस एपिसोड से और इस किताब से एक बात सीखनी है तो वो ये है, आपको अगर एक अच्छा लीडर बनना है तो आपकी ज़िंदगी में एक पर्पस का होना ज़रूरी है और आपका पर्पस आपके लोग होने चाहिए, आपकी टीम होनी चाहिए, आपके एम्प्लॉयज़ होने चाहिए। अगर वो आपका पर्पस है ना, अगर उनकी लाइफ में प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, मैं देख लूंगा, मैं डील करूंगा, अगर आपका इस तरह का एटीट्यूड बनने लगा, माफ कीजिएगा, लेकिन चाहे आप बहुत बड़ी पोजीशन पे बैठे हो या बहुत छोटी पोजीशन पे बैठे हो, आप ऑटोमेटिकली उनके लीडर बन चुके हैं। वो शायद बोल नहीं रहे होंगे, शायद कोई आपको कोई बड़ी सी टाइटल ला करके गिफ्ट नहीं कर रहा होगा, पर लीडर ऐसे ही बना जाता है। हमारे अगले और हमारे आखिरी एपिसोड में हम सिर्फ और सिर्फ उन बातों पर बात करेंगे जो इस किताब की हाइलाइट्स थी। प्रैक्टिकली इस एपिसोड को मैं कंक्लूजन बुलाता हूं। अपनी हर किताब में मैंने इस एपिसोड को रखा है। वो बातें जो दिल को सबसे ज्यादा छुई इस किताब में, वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा और उसी के साथ हम इस सफर को कुछ समय के लिए अलविदा करेंगे। आपका इंतजार रहेगा अगले एपिसोड में। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, welcome to my favourite episode. Favourite इसलिए नहीं कि भैया आखिरी है, खत्म हो गई बात। फेवरेट इसलिए बिकॉज इस एपिसोड में मैं किताब से बाहर निकलकर अपनी कुछ रिव्यूज आप लोगों के सामने रखता हूँ। मेरी इस किताब की जो फेवरेट सबसे ज्यादा दो किस्से होती हैं, मतलब अभी तक तो दो ही हैं, क्या पता किसी किताब में तीन आ जाए, लेकिन इस दो किस्से को मैं आपके सामने इसलिए रखता हूँ बिकॉज मुझे ऐसा लगता है इस किताब के सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अगर कुछ होना तो वो यही होते हैं। तो हमारे इस एपिसोड को शुरू करते हैं। इस आखिरी बाय बाय से पहले एक छोटा सा कंक्लूजन लेते हैं। इस किताब में एक चीज तो भैया बहुत ज्यादा क्लियर तरीके से रख दी गई है और वो है मेरा पहला पॉइंट। अगर आप एक लीडर हैं, माफ कीजिएगा, मुझे पता है कि कई सारी किताबें इस बात को क्लियरली कहती हैं कि भैया आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट होनी चाहिए, ये मैनेजमेंट होनी चाहिए, वो मैनेजमेंट होनी चाहिए।
पर मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा ज़रूरी यही है कि आप सिंपल सी भाषा में ये समझ जाएं, आप अपने एम्प्लॉयज़ को उसी तरह से ट्रीट करेंगे जिस तरह से आप एक अपनी फैमिली को अगर आप एक पेरेंट होते तो ट्रीट करते। देखिए, अगर आप एक पेरेंट एटीट्यूड से अपनी कंपनी को नहीं देखते हैं तो प्रॉब्लम बड़ी सिंपल सी है, जो इस किताब का दूसरा फेवरेट पॉइंट था मेरा, वो है सर्कल ऑफ सेफ्टी कभी नहीं बन पाती। सर्कल ऑफ सेफ्टी एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो मेरे ख्याल से, मतलब अगर साइमन भाई साहब कभी मिले मुझे तो मैंने पपिया दे देनी है, क्योंकि इतने कॉम्प्लेक्स बात को इतने आसान वर्ड में उन्होंने समझा दिया कि अगर आपकी कंपनी के सर्कल ऑफ सेफ्टी के अंदर कोई ऐसा एम्प्लॉय है जिसको ऐसा लगता है कि यार मैं उस सर्कल के अंदर नहीं आता, तो वो कभी आपकी कंपनी के लिए ईमानदार नहीं रहेगा। और अगर एम्प्लॉयज को पता है कि वो सर्कल है उनके आसपास और उन तक कुछ नहीं पहुंच पाएगी, मतलब कोई ऐसी टैक्टिक्स या कोई मार्केट की प्रॉब्लम नहीं होगी जो कभी आके उन पे आ पाए, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि वो सर्कल ऑफ सेफ्टी के अंदर आप नहीं खड़े हैं, बल्कि आप वो हैं जो सर्कल ऑफ सेफ्टी को बचाते हैं। अगेन हम अपने पहले पॉइंट पर आते हैं। एज अ पेरेंट आपका काम अपने एम्प्लॉयज को सेफ फील करवाना है। मतलब फुल स्टॉप लगा दो इस बात के बाद, एक्सक्लेमेशन मार्क लगा दो इस बात के बाद, लेकिन क्वेश्चन मार्क मत लगाओ। ये सवाल नहीं है, ये फैक्ट है। अगर आप अपने एम्प्लॉयज को एक सेंस ऑफ प्रोटेक्शन नहीं दे सकते, अगर आपके एम्प्लॉयज को ऐसा लगता है भैया इसका माथा ठनका ये तो भैया जॉब से निकाल देगा, वो कभी आपके लिए वफादार नहीं रहेंगे। दूसरी चीज अगेन, एक सही पेरेंट की तरह अगर आपने कभी बिहेव किया हो तो कभी भी आपके बुरे दिनों में ना आपके बच्चे आपको कहीं छोड़कर नहीं आ जाएंगे, बल्कि वो आपके साथ रहेंगे। उसी तरह से अगर आपकी कंपनीज में काफ़ी बुरे हाल चल रहे हैं और किसी रीज़न से आपको उनकी सैलरियां कट भी करनी पड़ जाती हों, अगर आपके एम्प्लॉयज़ को ये बात पता है कि नहीं यार हमारे बुरे हालातों में ना ये हमारे साथ है, तो आज हम इनकी कंपनी को छोड़कर इसलिए नहीं जाएंगे कि इनकी थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, ये हमारी कंपनी है, हम इनके साथ रहेंगे। वो एटीट्यूड तभी आएगा जब आप एक पेरेंटियल केयर के साथ अपने लोगों को देखेंगे। I think at the end of the day, जैसे Simon Sinek भाई साहब ने इस किताब को एंड किया था, let us all be the leaders we wish we had. आओ हम लोग मिलकर एक ऐसा लीडर बने जो हम चाहते थे कि यार हमारा वाला ऐसा क्यों नहीं है। <laughs> ये फीलिंग हम सबके अंदर कभी ना कभी लाइफ में तो आई है, तो फिर ठीक है वैसा लीडर बन के दिखाते हैं लोगों को, क्योंकि हमें इतना तो पता है कि अगर वो लीडर वैसा होता तो हम उसकी बहुत इज्जत भी करते और हम उसके लिए वफादार भी होते। तो क्यों ना भाई उस लीडर ने नहीं किया, हम अब हम बन जाते हैं, हम बटोर लेते हैं वो वाली इज्जत, क्यों नहीं यार। बस ऐसी ही थी हमारी इस किताब की, जिसे लिखा Simon Sinek भाई साहब ने। किताब का नाम Leaders Eat Last.